जय हिंद दोस्तों, आज झारखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाएगा, चाहे आप JSSC CGL दे रहे हो या जेपीएससी देंगे या झारखंड का कोई भी एग्जाम देंगे तो पक्का यहाँ से देखने को मिलेगा। हम कुछ मैप से बनाकर यहाँ पे रखे हैं तो आप चीज़ों को अच्छे से समझिएगा, बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। एक एक क्वेश्चन यहाँ से अच्छा बनने का चांस बनता है। पहला क्वेश्चन देखते हैं, कोहबर चित्रकला सर्वाधिक बिरहोर जनजाति में प्रचलित है। कोहबर चित्रकला सर्वाधिक बिरहोर जनजाति में प्रसिद्ध है। तो यहाँ से डिटेल्स हम देखते हैं कि कुछ और चित्रकला शैली है जो कहाँ से फेमस है। यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। कोहबर के बारे में भी विस्तार से समझेंगे। देखिए सबसे पहले ये हजारीबाग आ जाते हैं, तो इस क्षेत्र में दो कला शैली जो है चित्रकला शैली प्रसिद्ध है। एक आपका सोहराई है और दूसरा है कोहबर। ठीक है, ये दोनों को हम जान लेते हैं। जैसे देखिए सोहराई जो चित्रकला शैली है वो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि सोहराई चित्रकला शैली और इसके साथ साथ में कोहबर जो शैली है उसमें देखा जाए तो सोहराई को यहाँ पे पहला जो झारखंड का जीआई टैग मिला है तो इसी को मिला है। वैसे रायरंगपुर का मांदर जो है गुमला का, उसको मिलने का बात चल रहा है। केसरिया कलाकंद जो है आपका मतलब कोडरमा का, उसको भी जीआई टैग देने का बात यहाँ पे चल रहा है, लेकिन अभी मिला नहीं है। सोहराय पेंटिंग को मिला है जो हजारीबाग के क्षेत्र से संबंधित है ये कला शैली। ठीक है, बुलू इमाम इससे संबंधित है। आप लोग बताएंगे कि इसको GI tag, geographical indication tag किस वर्ष मिला है, वो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, और इसमें देखा जाए तो इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, तो ये जो है इसमें देवता कौन सा प्रसिद्ध है सोहराय में, तो एक यहाँ पे प्रजापति या यहाँ पे देखा जाए तो पशुपति, ये दोनों प्रसिद्ध यहाँ पे देवता हैं। इससे संबंधित मतलब पेंटिंग इसमें किया जाता है किसमें, सोहराय। ठीक है, आप हजारीबाग में देखेंगे तो जितना भी दीवार है, सरकारी जो दीवार होगा उसमें आपको सोहराय पेंटिंग देखने को मिल जाएगा। ठीक है, कोहबर क्या होता है, देखिए कोहबर जो यहाँ प्रश्न में ही था, तो कोहबर चित्रकला शैली भी बहुत प्रचलित है। ठीक है, और ये कोहबर का सामान्य अर्थ अगर क्या होता है अगर बोला जाए तो गुफा में विवाहित जोड़ा। देखिए कोह का मतलब होता है गुफा। ठीक है, मतलब कोई कोई गांव में देखेंगे ना तो खोरठा भाषा में बोलता है कि कौन कोह में घुस गया है जी। ठीक है, तो कौन कोह में घुस गया है मतलब कि कौन सा गुफा में तुम घुस गया है। और बर मतलब तो होता है दूल्हा। ठीक है, कोहबर मतलब कि जैसे अभी के समय में ना होता है कि एकदम देखा जाए तो बहुत अच्छा सजाया जाता है उस रूम को, जहां सुहाग रात वाला रूम होता है उसको। पहले वो नहीं था, पहले कोहबर हुआ करता था, एकदम उसको बहुत अच्छा से पेंटिंग करता था लोग, और वो घरवा का सबसे भीतरे में होता था पूरा। अगर आदमी का बस चले तो जमीनवा कोड़ के बना देता उसको अंदर में, एकदम सबसे अंदर में होता था, पूरा अंधेरा, और उसमें क्या है कि मतलब पूरी तरीका से पेंटिंग तेंटिंग करके और उसको बहुत अच्छा सजाया जाता था।
दूल्हा का वो एक प्रकार से रूम होता था, जो आज के समय में जो शुरुआत वाला दिन वाला में पलंगवा लगल रहता है वो वाला रूम में पहले का था कोहबर वाला, ठीक है। तो वहां पर भी चित्रकला किया जाता था। अभी के समय में तो नहीं करता है लोग चित्रकला, अभी के समय में तो बहुत अच्छा तरीका से मतलब उस रूम को सजाया जाता, बाहर से मतलब आता है लोग सजाने के लिए। फिर दुल्हन को सजाने के लिए मतलब ये पेंट पुट्टी प्लास्टर करने वाली आती है, वो फिर अपना तरीका से करती है। तो कुल मिलाकर इस तरह का है, तो ये थोड़ा <laughs> ध्यान में रखिएगा। कोहबर जो है, कोह का मतलब होता है गुफा और बर मतलब दूल्हा। तो दूल्हा का जो मतलब देखा जाए जोड़ा का जो घर है उसी को कोहबर कहते हैं, उसी में जो चित्रकला शैली होता है वो कोहबर कहा जाता है। और ये भी हजारीबाग के क्षेत्र में ही प्रसिद्ध है। और बिरहोर जनजाति जो है वो सबसे ज़्यादा इसको करती है। कौन सा जनजाति? तो बिरहोर जनजाति इससे संबंधित है, याद रखिएगा। बिरहोरों की सर्वाधिक संख्या अगर देखा जाए ना तो हजारीबाग में देखने को मिलेगा। बिरहोर सबसे ज्यादा कहाँ पे है जिला में देखेंगे तो हजारीबाग में, ठीक है। सबसे बड़ी जनजाति झारखंड की कौन सी है? संथाल, ठीक है, संथाल जनजाति। दूसरा कौन सा होगा? उरांव। और तीसरा कौन सा होगा? मुंडा। चौथा कौन सा होगा? हो। तो ये सब याद रखे रहिएगा। और अभी जो है तैंतीस जनजाति हो गया है, एक जो है मतलब पुरान जनजाति उसको दो हज़ार बाईस में मान्यता मिला तो अभी तैंतीस हो गया ऐसे, ठीक है। आप इसको देख लीजिएगा, ऐसे बत्तीस पहले था, अब तैंतीस हो गया। तो बिरहोर एक बहुत इंपॉर्टेंट जनजाति है जो कहाँ से संबंधित है डायरेक्टली, तो हजारीबाग से संबंधित है। और इसी में प्रचलित है कौन? कोहबर, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर पूछा जाता है कोहबर से कि कोहबर में कौन सा देवता का या कौन सी देवी का यहाँ पे चित्र बनाया जाता है, तो सिक्की देवी, ठीक है, सिक्की, सिक्की देवी का चित्र बनाया जाता है। तो याद रखेंगे सिक्की देवी का चित्र कहाँ पर बनाया जाता है, तो ये कोहबर चित्रकला शैली में। तो कोहबर में दो तीन बात याद रखना है, बिरहोर से संबंधित है, सिक्की देवी का चित्रण किया जाता है, और कोहबर का मतलब होता है दूल्हे का घर, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, यहाँ से सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो हजारीबाग में सोहराय और कोहबर दो कला शैली है, ये दोनों को हम बता दिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए दुमका के क्षेत्र में आ जाते हैं, ठीक है, डमका, ये जो दुमका है ना उपराजधानी, इसके क्षेत्र में आ जाते हैं। तो दुमका क्षेत्र में होता है जादू पटिया। जादू पटिया वैसे संथाल परगना के क्षेत्र में पूरा होता है, लेकिन सबसे ज्यादा देखा जाए तो दुमका के क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जादू पटिया शैली। जादो का मतलब क्या होता है संथाली भाषा में? चित्रकार। जादो का मतलब होता है चित्रकार, ये सब क्वेश्चन पूछता है। जादो का मतलब क्या होता है? चित्रकार। और पटिया का मतलब होता है कागज या कपड़ा का छोटा टुकड़ा, कागज या कपड़ा का छोटा टुकड़ा को पटिया कहते हैं। ऐसे भी हम लोग पट्टी बोलते हैं, ठीक है, पट्टी मतलब किसी कागज का टुकड़ा या मतलब आपका कपड़ा का टुकड़ा को कहते हैं। जादू किसको कहते हैं? तो वो चित्र चित्रकार को जादू कहते हैं। इस तरह से मतलब जादू पटिया चित्रकला शैली बना है, मतलब चित्रकार द्वारा कागज या कपड़ा के टुकड़े पर किया जाने वाला पेंटिंग को जादू पटिया कहते हैं। याद रखेंगे, ये पूरा तरीका से संथाल परगना में फेमस है, जिसमें से दुमका में सबसे ज्यादा फेमस है, ये याद रखेंगे। यहाँ से भी सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है, पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में देखा जाए तो पाइतकर, ठीक है, पाइतकर चित्रकला। देखिए पाइतकर चित्रकला शैली जो है ना वो सबसे ज्यादा अच्छा तरीका से किया जाता है अमादुबी गांव में, ठीक है, अमादुबी गांव। तो आंबा अमादुबी गांव जो है उसको पाइतकर गांव से नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे। इसको स्क्रॉल चित्रकला शैली भी कहा जाता है। तो आपसे सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि स्क्रॉल, ठीक है, स्क्रॉल चित्रकला शैली किसको कहते हैं, स्क्रॉल, तो ये कहा जाता है किसको, तो पाइतकर को, ठीक है, पाइतकर, ठीक है, पाइतकर चित्रकला को क्या कहा जाता है, तो स्क्रॉल शैली कहा जाता है, चित्रकला शैली कहा जाता है, पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में किया जाता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। और एक है गंजू, ठीक है, गंजू चित्रकला शैली, ये पशु और उसके बाद वन जीव, पालतू जानवर, वनस्पति का यहाँ पे तस्वीर बनाया जाता है, याद रखेंगे, ये भी थोड़ा फेमस है। तो आपसे केवल ये पूछेगा सोहराय और कोहबर से, उसके बाद जादू पटिया, और एक है पाइतकर गांव कहाँ पे है, तो पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में पड़ता है, और यहाँ पे जो है ना वो किया जाता है पाइतकर चित्रकारी, याद रखेंगे, स्क्रॉल पेंटिंग इसी को कहा जाता है। यहाँ से सीधे क्वेश्चन पूछा गया है, तो इनको थोड़ा सा अच्छे तरीका से आप देख लीजिएगा, यहाँ से अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। तो एक क्वेश्चन हम लिए थे और उसी से रिलेट करके इतना सारा हम बात आपको बताए, ठीक है। इसके बाद इंपॉर्टेंट यहाँ पर आगे देख लेते हैं जहाँ से अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसको अच्छे तरीका से हम देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से जो क्वेश्चन बनेगा वो सीधे आपको देखने को मिलेगा अच्छा क्वेश्चन, ठीक है। और ये वाद्य यंत्र से है, ज़्यादातर हम यहाँ क्वेश्चन कला संस्कृति से लिए क्योंकि कला संस्कृति हम नहीं पढ़ाए थे, तो यहाँ पर थोड़ा सा हम इसलिए बता दिए क्योंकि यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन देखा जाएगा। तो झारखंड का वायलिन केंद्रा या केंद्री को कहा जाता है, ठीक है, केंद्रा या केंद्री को कहा जाता है झारखंड का वायलिन। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, झारखंड का वायलिन किसको कहा जाता है, केंद्रा या केंद्री को कहा जाता है। तो कुछ झारखंड का वाद्य यंत्र को देख लेते हैं जहां से अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए झारखंड का वाद्य यंत्र देखा जाए तो इसको तीन भाग में मुख्य रूप से बांटा गया है। एक होगा तंतु वाद्य यंत्र, ठीक है, एक कौन सा हो गया तंतु वाद्य यंत्र, एक होता है यहाँ पे सुशीर वाद्य यंत्र और एक होता है ताल वाद्य यंत्र, ठीक है। तो सबसे पहले एक को यहाँ पर देखते हैं, देखिए तंतु वाद्य यंत्र क्या होता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। देखेंगे यहाँ तो रेशम का जो डोरी होता है उससे या तो तार से बांध करके इसको बजाया जाता है। मतलब कुल मिलाकर तार किसी भी चीज का हो, रेशम का तार हो या तो फिर आपका देखा जाए तो कोई तार ही हो, ठीक है, उसको खींच दिया जाता है पूरी तरीका से और इतना टाइट रखा जाता है कि उससे एक अच्छा ध्वनि निकल सके, एक अच्छा मतलब आवाज उससे निकल सके, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर डोरी या तार से बांध के बनाया जाता है किसको, यहाँ पे तंतु वाद्य यंत्र। तो तंतु वाद्य यंत्र में याद रखेंगे एक तारा एक तार रहता है, उसको बताया जाता है। आपसे यही सीधे पूछता है कि तंतु वाद्य यंत्र का निम्न में से कौन उदाहरण है, तो ये जो नीचे लिखा हुआ हरा कलर में, तो ये आप थोड़ा सा याद रखेंगे कि किसमें कौन सा है, क्योंकि यहाँ से अच्छा क्वेश्चन आपको सीधे पूछ देगा, ठीक है। तो तंतु वाद्य यंत्र में रस्सी होता है या तो यहाँ पे तार का बांध कर बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद देखा जाए तो कौन कौन होता है, तो एक तारा याद रखेंगे, केंद्रा, केंद्रा, उसके बाद भुवांग, बनम, टोहिला और सारंगी, ठीक है। सारंगी, टोहिला, बनम, भुवांग, केंद्रा, एक तारा, ये सब जो है वो क्या है, तो ये मतलब तंतु वाद्य यंत्र है। मतलब रस्सी को खींचकर, डोरी को खींचकर, तार को खींचकर बनाया जाता है और उससे एक सुरीला आवाज निकाला जाता है, वो तंतु वाद्य यंत्र होता है, याद रखेंगे इसको। इसके बाद सुशीर वाद्य यंत्र, सुशीर नाम से ही लग रहा है कि मतलब पूरा तरीका से सुशीर सुट्टी, सुट्टी सुशीर ऐसे लग रहा है ना। सुट्टी कैसे बजाते हैं, पूरा तरीका से जो सुट्टी बोला जाता है वैसे सीटी बोला जाता है, तो सीटी हम कैसे बजाते हैं, पूरा हवा निकाल करके, तो यहाँ पे फूक कर बजाया जाता है, ठीक है। सुशीर मतलब वैसे वाद्य यंत्र जिसको फूक कर बजाया जाता है, ये भी पूछता है कौन से वाद्य यंत्र को फूक कर बजाया जाता है, तो सुशीर वाद्य यंत्र को फूक कर बजाया जाता है। अब फूक कर किसको बजाते हैं, तो एक नंबर में बांसुरी को, बांसुरी को फूक कर बजाते हैं। ये बिरसा मुंडा बांसुरी को बजाते थे, ठीक है। वैसे बुनकर जाति में पैदा हुए थे, उनका पेशा मतलब बुनकर नहीं, मुंडा जनजाति में पैदा हुए थे, लेकिन देखा जाए तो पूरी तरीका से वो बुनकर परिवार से आते थे और बांसुरी बजाया करते थे, डोम्बारी उम्बारी पहाड़ तरफ पे घूमते रहते थे और उधर बांसुरी बजाते थे। तो ये बांसुरी बहुत फेमस रहेगा, वो हम आगे बताते हैं, ठीक है। तो फूक कर बांसुरी को बजाते हैं। यहाँ पे सहनाई, सहनाई जो है ना वो खतरनाक बजाया जाता है भाई साहब। सहनाई जो है वो आपका देखा जाए तो शादी के समय में भी बजाया जाता है, और शादी के बाद जब बीबी परेशान की तो जब आदमी निपट जाता है तो उसके बाद उसका मरनी हरनी में भी बजाया जाता है सहनाई, ठीक है। तो हर जगह सहनाई को बजा दिया जाता है। देखिए सहनाई और ये जो ये सब जो वाद्य यंत्र बजाएगा ना, मतलब एक बताते इंटरेस्टेड बात, सहनाई और ये जो मतलब बांसुरी या तो सिंगा, मुरली, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मदन भेरी, ये सब जो कोई बजाएगा ना, फूक कर बजाता है, उसको सामने से दिखा दीजिए इमली, ठीक है, मतलब उसका ध्यान इमली पर आ जाना चाहिए। जैसे कोई बजा रहा है सहनाई तो पूरा फूक कर बजाएगा, ठीक है, उसका मुहुआ पर आगे में दिखा दीजिए इमली, अब वो इमलिया देखेगा तो अगर मुहुआ में बड़ी पानी आने लगेगा, तो पता चलेगा बेचारा बजाएगा तो हवा निकालेगा तो पता चलेगा कि वहां पर थूक निकल जाएगा मुंह से पूरा तरीका से, तो बजबे नहीं करेगा। ऐसा मतलब स्थिति होता है, मतलब ऐसा हो जाएगा। तो ऐसा कीजिएगा नहीं, बेचारा लोग को बहुत परेशानी होगा। मतलब कोई भी आपका बांसुरी बजाए या तो फिर आपका यहाँ पे खास करके ये सारंगी मतलब जो सहनाई बजाता है ये सब, तो सहनाई वाला को दिखा दीजिएगा ना, बेचारा नहीं बजा पाएगा। वो इमली देखेगा तो पूरा मुंह में पानी भर जाएगा, जैसे हवा भरने की कोशिश करेगा तो पता चलेगा थूके भर जाएगा उसमें, तो फिर नहीं वो बजा पाएगा, ठीक है। तो सहनाई हो गया, सींगा हो गया, सींगा, सींगा जो होता है ना वो मतलब बड़ा बड़ा जो बैल और जानवर का सींग को बजाया जाता है। ये आप रामायण महाभारत में जब युद्ध घोषणा उषणा हुआ करता था, युद्ध घोषणा हुआ करता था तो बड़ा सा एकदम पपहू जैसा बजता था सींगा, ठीक है। तो ये हो गया, मुरली हो गया, मदन भेरी हो गया, ये सब तो आप लोग को सबको पता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। उसके बाद ये होता है ताल वाद्य यंत्र। ताल वाद्य यंत्र मतलब होता है ना पीट कर बजाया जाता है, ठीक है। देखिए सुशीर जो था फूक कर, और ताल वाद्य यंत्र जो है वो पीट कर बजाया जाता है, ठीक है। कैसे बजाया जाता है? पीट कर बजाया जाता है, मतलब ज्यादा एनर्जी इसमें लगता है, ठीक है, पीट कर बजाया जाता है। कौन सा कौन सा हो गया, जैसे यहाँ पर एक हो गया आपका पहला नंबर मांदर, ठीक है, मांदर बाजे रे, ठीक है, तो ये मांदर हो गया, ठीक है। उसके बाद ढोल, ठीक है, ढोल, ढोल हो गया, नगाड़ा, नगाड़ा, नगाड़ा बजा, ठीक है, नगाड़ा, ठीक है। उसके बाद ढाक और उसके धमसा, ठीक है। ये सब पूरा तरीका से एनर्जी लगता है भाई साहब, मतलब पूरा तरीका से एनर्जी लगाने वाला चीज है ये सब। धमसा, ढाक, नगाड़ा, उसके बाद ढोल, मांदर, ये सब बहुत एनर्जी लगाने का होता है, वजन भी बड़ी होता है तो पूरा टांगे हुए रहता है लोग। तो इसको याद रखिएगा, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ कुछ नोट करके लिखा दिए हैं। देखिए झारखंड का वायलिन तो हम बता दिए, झारखंड का वायलिन केंद्रा या केंद्री को कहा जाता है, झारखंड का वायलिन केंद्रा या केंद्री को कहा जाता है, याद रखेंगे। झारखंड का नेक्स्ट देखते हैं यहाँ, झारखंड का सर्वाधिक लोकप्रिय वाद्य यंत्र कौन सा है? बांसुरी, ठीक है, तो बांसुरी को याद रखेंगे, ये झारखंड का सबसे लोकप्रिय वाद्य यंत्र है कौन सा? बांसुरी, ये याद रखेंगे। और झारखंड का सबसे प्राचीनतम वाद्य यंत्र कौन सा है? मांदर। झारखंड का सबसे प्राचीनतम वाद्य यंत्र क्या है? मांदर है। इसको कहते हैं तुमदक, ठीक है, तुमदक। इसको मांदर को क्या कहा जाता है? तुमदक भी कहा जाता है। तो कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछता है कि सबसे प्राचीनतम वाद्य यंत्र कौन है, मांदर नहीं दिया रहेगा, तुमदक दिया रहेगा, तो तुमदक भी मारेंगे, ठीक है। तो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र मांदर, तुमदक।
या तो फिर यहाँ पे देखेंगे लोकप्रिय सबसे कौन है, बांसुरी, बिरसा मुंडा इसी को बजाते थे तो रहेगा भी, जब झारखंड के भगवान कहा जाता है, ठीक है, तो वो जो बजाएंगे वो लोकप्रिय तो रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और जो इंपॉर्टेंट रहेगा, झारखंड में महादेव का सबसे कठोर पूजा मंडा पूजा होता है, ठीक है, ऐसे ऐसे भी लिखा जाता है मंडा, ठीक है, मांडा लिखा रहता है कहीं कहीं, मांडा, ठीक है, मांडा पूजा को कहा जाता है, याद रखेंगे। कहीं कहीं आपको क्या मिलेगा, मांडा पूजा मिलेगा, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं, कुछ मंडा पूजा से संबंधित जो बात होता है उसको जान लेते हैं, जहां से सीधे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए मंडा पूजा जो है उसके बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला आता है ये कि बैसाख माह के मतलब देखा जाए तो अक्षय तृतीया को ये आरंभ होता है। बैसाख माह के अक्षय तृतीया को ये आरंभ होता है। बड़का गांव के क्षेत्र में देखेंगे, हरली उरली क्षेत्र में, हजारीबाग के क्षेत्र में ये किया जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे बैसाख माह के अक्षय तृतीया को ये प्रारंभ होता है। हिंदी वाला महीना भी पूछता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ इंपॉर्टेंट रहेगा कि आदिवासी का अगर देखा जाए तो आदिवासी और सदान दोनों इसको मतलब में प्रचलित है, दोनों मनाते हैं इसको। कुल मिला के मंडा पर्व जो है वो आदिवासी भी और सदान भी मनाते हैं। पुरुष व्रती जो होता है, जो पुरुष इसका व्रत करता है उसको क्या कहते हैं, भगत, ठीक है, क्या बोलते हैं, भगत बोलते हैं। पुरुष जो व्रती होता है उसको भगत बोला जाता है, और महिला व्रती जो होता है या होती है उसको क्या बोलते हैं, सोखताइन, ठीक है, सोखताइन, ठीक है, ताइन, सोखताइन बोला जाता है। महिला जो होती है उसको क्या बोला जाता है, सोखताइन। अब पुरुष जो होता है उसको क्या बोला जाता है, भगत, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखिएगा, एक दो बार पूछा भी है। इसके बाद यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो यहाँ पे भक्त लोग होता है या भोक्ताओं लोग जितने भी होते हैं, जो इनके प्रमुख मतलब देवता के पूजा करने वाले होते हैं, तो वो रात में देखा जाए तो देखा जाए तो बहुत अच्छा यहाँ पे रहेगा। धूप जो शिखा होती है, धूप धवन की जो अग्नि शिखा होती है उसके ऊपर में मतलब ये सब झूला झूलता है, लटक कर ये झूला झूलता है, और इसको क्या बोला जाता है, धुवासी कहा जाता है। मतलब कि एक बांस में वो अपने शरीर के जो देखा जाए तो पूरी तरीका से बांध देते हैं, या तो फिर मतलब देखा जाए तो कील के थ्रू अपने शरीर में डाल करके उसके ऊपर में धुवासी करते हैं। जो धूप धवन अग्नि का जो शिखा होता है उसके ऊपर में वो सब धुवासी करते हैं, मतलब कि ऊपर में देखा जाए तो वो लटकते हैं। याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, धुवासी कहा जाता है। आप इस सब देखे भी होंगे, बांस के सहारे ही सब लटकते रहता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो जो भोक्तावें होते हैं, मतलब जो भगत होते हैं वो सब देखा जाए तो एक यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रहता है कि आग जो धधकता हुआ रहता है, अंगारा जो होता है उसके ऊपर में ये सब चलता है। जैसे कि देखा जाए तो ये एकदम पूरी तरीका से ऐसे करके मतलब बना रहता है और इसमें पूरा धधकता हुआ अंगारा रहता है, घी वो डाला रहता है पूरा, और ये एकदम पूरा धधकता हुआ रहता है। अब सब जो जितना भी मतलब लोग है वो भगत एक बार ऊपर से इधर से गया तो इसके बाद इधर से गया, इधर से गया और इधर निकल गया, तो यहाँ से सब लोग इसके ऊपर में से चल करके जाएगा और ये धधकता हुआ रहता है पूरा आग, ये धधकता हुआ रहता है और इसको पास करता है। इसको कहते हैं फुल खुंदी, ठीक है, फुल खुंदी, फुल खुंदी कहा जाता है, फुल कुंदी नहीं, फुल खुंदी कहा जाता है, याद रखेंगे। तो ये भी पूछता है कि मंडा पर्व में जो होता है अगर देखा जाए तो आग पर चलना क्या कहलाता है, तो फुल खुंदी कहा जाता है। और धवासी क्या कहते हैं, जो ऊपर में घूमता है लोग, ठीक है, उसको धवासी कहते हैं, तो याद रखेंगे। नौ दिन का व्रत इसमें रखा जाता है, मतलब नौ दिन का फास्टिंग किया जाता है। और थोड़ा सा भी गड़बड़ होता है तो लोग का बोलना होता है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ अनहोनी हो जाता है, कुछ ना कुछ ऐसा घटना हो सकते हैं, तो ये ध्यान में रखना होता है। नौ दिन का उपवास मतलब एक बहुत संकट, मतलब बोला जाए तो बहुत कठोर यहाँ पे महादेव का ये पर्व है, तो इसको याद रखेंगे। सीधे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा सरहुल। देखिए सरहुल पर्व जो है, यह पर्व देखा जाए तो जनजातियों का सबसे बड़ा पर्व है। सरहुल जो है जनजातियों का सबसे बड़ा पर्व है। इसको अन्य नाम से जो जाना जाता है उसको देख लेते हैं, जैसे खदी। खदी कहा जाता है उरांव जनजाति के द्वारा, मतलब कि सरहुल को उरांव जनजाति के द्वारा खदी कहा जाता है। उसके बाद संथाल जनजाति जो है इसको बाहा परब बोलते हैं, बा बा परब, ठीक है, परब, बा परब बोलता है लोग, संथाल लोग, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसके बाद इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जकोर, ठीक है, जकोर कौन बोलता है, तो खड़िया जनजाति बोलती है। जकोर कौन बोलता है, खड़िया जनजाति बोलती है, तो इसको याद रखेंगे। देखिए थोड़ा सा हम एक बात बता देते हैं, जो मेरा 24 जिला है, ठीक है, 24 जिला 24 करंट अफेयर जो चलाया गया था, जो इसको आप लोग ने बहुत अच्छा प्यार दिया, बहुत लोग ने उसका पीडीएफ भी खरीदा, ठीक है, पीडीडीएफ, ठीक है, जिसको लेना होगा वो ले सकते हैं। पीडीएफ लेने के लिए नाइन सेवन नाइन एट, ठीक है, मतलब इसका है nine seven nine eight seven seven one three seven five, इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके पीडीएफ ले सकते हैं। बहुत अच्छा काम किया। और सबसे बड़ी बात है कि जेपीएससी जो है, जेपीएससी अभी हुआ था बैकलॉग का एग्जाम, तो उस बैकलॉग का एग्जाम में 24 जिला 24 करंट अफेयर से मतलब कि सैंतालीस क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। सैंतालीस क्वेश्चन सीधे डिटो वहां से उठाकर पूछा था, क्योंकि 24 जिला 24 करंट अफेयर विथ स्टैटिक्स है, तो स्टैटिक्स भी बाहर नहीं गया, तो सैंतालीस क्वेश्चन पूछ दिया सीधा। और उसके बाद जो है पूरा जितना भी हम वीडियो दिए थे, ठीक है, लगभग देखा जाए तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में से लगभग 30-35 वीडियो है, 30 से 35 वीडियो जो एकदम पक्का हर बार पूछता है, तो यहाँ से लगभग इकसठ क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, 100 क्वेश्चन में इकसठ क्वेश्चन पूछा था। अगर हम C N T S P T अगर बता देते, उसके बाद झारखंड की नीतियां योजना अगर पूरे तरीका से बता देते तो हमको लगता है 90% क्वेश्चन राइट हो जाता, ठीक है। बताएंगे हम, एनालिसिस करेंगे, क्वेश्चन है मेरे पास, लेकिन अभी क्या है कि jssc CGL वाला में लोग देख रहा होगा तो जेपीएससी के बारे में अभी नहीं देखेगा वैसा, ठीक है। वैसे तो बहुत कम ही देख रहा है, क्यों नहीं देख रहा पता नहीं, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि कंटेंट ऐसा दे कि जो सीधे एग्जाम में छपे। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा थोड़ा, ठीक है, बाकी आप लोग की मर्जी। उसके बाद आगे देखते हैं, तो ये चीज़ है 24 जिला 24 करंट अफेयर के साथ हम लगभग अभी 55 पीडीएफ देंगे। अगर आप उसको पढ़ लेते हैं ना तो 40 जो क्वेश्चन है झारखंड में वो कहीं बाहर जाने वाला नहीं है। इसके साथ साथ हम साइंस का भी कम से कम 10-15 पीडीएफ दे रहे हैं, 8 पीडीएफ, कुछ 3-4 पीडीएफ हम कंप्यूटर का दे रहे हैं, पक्का वहां से 4-6 क्वेश्चन 10 क्वेश्चन आ जाएगा। तो आप लोग ले लीजिएगा इसको, जो नहीं लिए होंगे आप इसी नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, 979877, ठीक है, 771375, इस नंबर पर कांटेक्ट करके पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। अगर ये जो 28 वाला के बाद ये पीडीएफ का रेट भी बढ़ जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छा क्वेश्चन आने वाला है, तुरंत हम 28 को शाम को बता देंगे कितना आया, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो देखिए इसको जकोर भी कहते हैं, ये जो है प्राकृतिक पर्व है, ठीक है, तो प्राकृतिक से संबंधित पर्व है, प्राकृतिक से संबंधित पूरी तरीका से पर्व है। और कब होता है? चैत माह के शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है, चैत माह के शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है। क्या, कौन सा पर्व? तो याद रखेंगे, मतलब यहाँ पे रहेगा तो सरहुल पर्व, ठीक है, सरहुल, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। चैत माह के शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है और इसे फूलों का त्यौहार भी कहते हैं। और इसका जो प्रसाद होता है उसको सुंडी बोलते हैं, ठीक है, सुड़ी, सुड़ी, इसको सुंडी बोलते हैं प्रसाद को, याद रखेंगे। सुंडी जो प्रसाद होता है सरहुल को कौन सी जनजाति की महिला नहीं खाती है, ये आप कमेंट करके बताइएगा। और बहुत अच्छा पर्व है ये, आप देखेंगे तो पूरी तरीका से ये पर्व जो है उसमें महिला लोग है वो साल के समय, उस समय जो फूल खिलता है सरई फूल, उसको पूरा तरीका से अपने खोपा में डालकर और उसके बाद डांस करती है, ठीक है। तो ये चीज़ है। बाकी जैसे मतलब गैर जनजाति वाली महिला लोग एगो पेन टाइप का डालने रहती है, उसी जगह पर वो सब डालती है उसको। बहुत अच्छा पर्व है, फूलों का त्यौहार है। और उस समय सखुआ जो साल का वृक्ष है, झारखंड का राजकीय वृक्ष है, उसी का फूल पूरे तरीका से खिला हुआ होता है, ठीक है। तो याद रखिएगा, यहाँ से भी अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे मतलब इंपॉर्टेंट रहेगा सोहराई, ठीक है। सोहराय पर्व अगर देखा जाए तो यह पर्व जो है दीपावली के दूसरे दिन मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? दीपावली के दूसरे दिन। दीपावली होगा उसके दूसरे दिन मनाया जाता है ये पर्व, याद रखना है। जानवर से संबंधित पर्व है। मवेशी को नहलाकर और उसका पूजा किया जाता है। पूरी तरीका से मवेशियों को इस पर्व में नहलाया जाता है। नहलाने के बाद पूरी तरीका से सींग में तेल उल लगा करके पूरी तरीका से थोड़ा सा उसमें देखा जाए तो मतलब रंग अबीर भी थोड़ा थोड़ा लगा दिया जाता है और बहुत अच्छे तरीका से उनको खाना पीना दिया जाता है। तो ये किया जाता है मतलब जानवरों के साथ दीपावली के दूसरे दिन, ठीक है। अगर देखा जाए तो यह पर्व जो है पौष माह, ठीक है, पौष माह के मतलब फसल कटाई के बाद जो है मनाया जाता है। पौष माह के फसल कटाई के बाद ये पर्व मनाया जाता है, इसको याद रखेंगे। यह जो है झारखंड का देखा जाए तो संथाल जनजाति में सर्वाधिक प्रसिद्ध है। मतलब देखा जाए तो सबसे ज़्यादा किस में होता है तो संथाल जन जनजाति में देखने को ये पर्व आपको मिलेगा। तो याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा। इसके अलावे हम कुछ अन्य अन्य देख लेते हैं जहाँ से क्वेश्चन बनता है। जैसे ये सब क्वेश्चन एकदम सीधे स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछा जाएगा, ठीक है। जैसे जकोर, ठीक है, जकोर क्या है तो खड़िया जनजाति का ये बसंत उत्सव है। खड़िया जनजाति का ये बसंत उत्सव है, याद रखेंगे। खड़िया जनजाति का सबसे ज्यादा झारखंड में ईसाईकरण हुआ है। गुमला क्षेत्र में ये सबसे ज्यादा देखने को मिलती है खड़िया जनजाति। खड़िया जनजाति का जो शासन व्यवस्था है उसे ढोकलो सोहोर शासन व्यवस्था कहते हैं। खड़िया जनजाति की शासन व्यवस्था को ढोकलो सोहोर शासन व्यवस्था कहते हैं। जकोर खड़िया जनजाति का ये बसंत उत्सव है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद देखा जाए तो नेक्स्ट देखते हैं जहां से क्वेश्चन रहेगा हरियाड, ठीक है। हरियाड ये है संथाल जनजाति के द्वारा धान में जो हरियाली आने के अच्छे फसल के लिए ये किया जाता है, तो याद रखेंगे सावन माह में ये मनाया जाता है, याद रखना है, ठीक है। सावन महीना में होता है और अच्छा फसल उत्पादन हो उसके लिए हरियाली के लिए ये किया जाता है हरियाड। और ये किस जनजाति में प्रसिद्ध है तो याद रखना है यहाँ पे संथाल जनजाति में बहुत फेमस है, ठीक है।
इसके बाद है एरोक, ठीक है, एरोक पर्व। और एरोक पर्व जो है ये संथाल जनजाति में आषाढ़ महीने के में बीज जो बोते हैं उस समय बोने के समय में किया जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे बीज बोते समय मनाया जाने वाला पर्व है, ठीक है। कौन? तो एरोक। तो याद रखेंगे एरोक पर्व संथाल जनजाति के द्वारा ये आषाढ़ महीना में बीज बुआई के समय किया जाता है। जिस समय धान का जो बीज है वो बोआता है तो उस समय किया जाता है। धान अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा सिंहभूम, ठीक है, झारखंड में सबसे ज़्यादा सिंहभूम के क्षेत्र में धान होता है। लगभग 60% भाग पर धान की खेती झारखंड में होता है। झारखंड का मुख्य फसल धान है। तो एरोक फेस्टिवल जो है वो संथाल जनजाति में मनाया जाता है, आषाढ़ महीना में देखने को मिलेगा और ये पूरी तरीका से बीज की बुआई के समय मनाया जाता है, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट यहाँ पे साकरात, ठीक है, साकरात, ये साकरात संथाल जनजाति में के द्वारा किया जाता है। घर परिवार में मतलब खुशहाली के लिए या कुशलता के लिए ये पूरी तरीका से किया जाएगा। कब किया जाता है? तो पूस माह में मतलब मनाया जाता है, ठीक है, पूस माह में ये मनाया जाता है। और घर परिवार में जो कुशलता देखा जाए तो खुशहाली के लिए एक प्रकार से ये सकरात पर्व किया जाता है। तो इसको अच्छे तरीका से याद रखिएगा, यहाँ से अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग के लिए हम इसी तरह का वीडियो लाते रहेंगे, ठीक है। बाकी 24 जिला 24 करंट अफेयर के साथ मेरा जो complete Jharkhand करंट अफेयर है उसको ले लीजिएगा। अगर नहीं पढ़ पाते होंगे, टाइम नहीं है तो उसको ले सकते हैं। उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारा चीज़ दिया गया है, देख लीजिएगा। और सारा हॉट टॉपिक का नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है, ठीक है, आप वहीं से आप देख सकते हैं। जो आपको लगे कि ये वीक है, ये टॉपिक पढ़ना जरूरी है तो उसी को देख लीजिएगा। बहुत काम का चीज़ यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। हो सके तो अपने दोस्तों को शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड बटन प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। झारखंड के कुछ साहित्य साहित्यकार को देखेंगे जहां से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। चाहे झारखंड का जेपीएससी दे, JSSC दे, चाहे झारखंड का कोई भी एग्जाम देंगे तो पक्का यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो थोड़ा सा हम फनी अंदाज में चलेंगे, थोड़ा फनी ट्रिक होगा तो आप लोग उस ट्रिक के थ्रू ईजी से याद कर सकते हैं। मतलब इतना मजे आने वाला है कि एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, सब आपको याद हो जाएगा। अगर आपको लगे ट्रिक अच्छा है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये ऊर्जा देता है हम लोग को काम के प्रति, ठीक है। और एक बात सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पर जो भी ट्रिक में बोला गया बात है वो किसी व्यक्तिगत हितों को आहत नहीं करता है। ये इसलिए बात हम पहले बोल दिए क्योंकि कुछ इस तरह का ट्रिक यहाँ पर रखने वाले हैं कि वो सीधे आपको तो याद हो जाएगा, लेकिन कुछ हम इसके लिए इधर उधर जाएंगे और बात ऐसा करेंगे जो मतलब आपको याद हो जाना चाहिए, किसी भी तरह से याद करवाना है, बस आप लोग बने रहिए साथ में, पूरा देखिएगा। तो पहला देखते हैं राधा कृष्ण, ये हिंदी साहित्य से संबंधित है। राधा कृष्ण हिंदी साहित्य से संबंधित हैं। तो इनके द्वारा जो जो लिखा गया है उसको देख लेते हैं। यहाँ कौन सा कहानी है, कौन सा उपन्यास है, ये लिख दिए हैं, ये बाद की बात है। पहले इनके द्वारा जो रचना है उसको याद कर लेते हैं बढ़िया से, ठीक है, चीजों को अच्छे से समझ लेते हैं ट्रिक से, उसके बाद कहानी उपन्यास बाद में देखेंगे, नाटक, ठीक है। तो एक रिलेट करके एक कहानी तरीका से जोड़ेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं आखिर कौन सा कौन सा लिखे हैं, ठीक है। तो राधा कृष्ण यहाँ देख लेते हैं, इनके द्वारा लिखा गया सिन्हा साहब, सिन्हा साहब, इसके बाद सजला, सजला, रामलीला, रामलीला, इसके बाद है गेंदा गुलाब, गेंदा गुलाब, इसके बाद है सनसनाते सपने, सनसनाते सपने, रूपांतर, ठीक है, रूपांतर ये है, ठीक है। इसके बाद भारत छोड़ो उन्नीस सौ सैंतालीस, और इसके बाद अधिक अन्न उपजाओ, ठीक है, ये इनके द्वारा लिखा गया है। अब इसको हम ट्रिक से याद करते हैं, पूरी तरीका से ट्रिक से याद करते हैं, और बिल्कुल फनी ट्रिक होगा, मतलब आपको एक बार में ही सब कुछ याद हो जाएगा। देखिए राधा कृष्ण से एक याद रखना है यहाँ सिन्हा साहब, ठीक है। तो देखिए सिन्हा साहब जो है ना, ये हम कहानी बता रहे हैं, एकदम अच्छे से समझिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिए सिन्हा साहब को, मतलब कि यहां पर सिन्हा साहब जो हैं उनको मन किया अपनी सजनी के साथ, अपनी सजनी के साथ रामलीला करने का। मतलब सिन्हा साहब को मन किया अपनी सजनी के साथ रामलीला करने का, तो निकल पड़े गेंदा और गुलाब लेकर के, गेंदा और गुलाब लेकर के निकल पड़े। तो गुलाब देखी उनकी गर्लफ्रेंड तो खुश हो गई, गुलाब देखी तो उनकी गर्लफ्रेंड खुश हो गई, लेकिन गेंदवा फुलवा देखी तो नाराज हो गई कि गेंदवा फुलवा का क्या काम है, गुलाबा का तो काम है जानते हैं, ठीक है, लाल कलर का है तो ओकर कोई काम है, ब्लू कलर का है तो ओकर कोई काम है, सफेद है तो कोई काम है, लेकिन चलिए गेंदवा फुलवा हमको समझ नहीं आया ये क्या है, मतलब ललका गुलाबा तो समझ में आ गया ये क्यों लेकर आया है, ठीक है, लेकिन गेंदवा नहीं समझ में आता, गुस्सा आ गई और मार दी एक दो तीन झाप, ठीक है, मार दी किसको, सिन्हा साहब को दो तीन झाप लगा दी कि गेंदवा फुलवा का जरूरी था, सस्ता पड़ा था इसीलिए लेकर आया का। तो कुल मिलाकर के यहां पर जब ये मारी ना, मतलब इनको, तब इनको सनसनाता हुआ सपना दिखा, सनसनाता हुआ सपना दिखा सिन्हा साहब को कि वाह हमको मार दी, इतना प्यार से लेकर आए थे, मतलब कि गुलाब और गेंदा, और मार दी हमको। सनसनाता हुआ सपना दिखा और उसके बाद अपना दिमाग को रूपांतरण किए, ठीक है, रूपांतर किए अपने दिमाग को, ठीक है, पूरा तरीका से अपना दिमाग को रूपांतरण किए। और रूपांतर करने के बाद जो है ये भारत छोड़ो, मतलब भारत छोड़ दिए, ये कहें कि अब हम देशे में नहीं रहेंगे, जब हमारे गर्लफ्रेंड पीट दी तो हम काहे रहेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये भारत छोड़ दिए उन्नीस सौ सैंतालीस में, और उसके बाद जो है भारत से बाहर जाकर के खेती बाड़ी करना चालू किए, ठीक है, अधिक अनुपजाऊ खेती बाड़ी करना चालू किए। पहले प्यार के चक्कर में पागल थे तो थोड़ी यूपीएससी निकलता इनसे, ठीक है, तो प्यार के चक्कर में पहले से पागल थे तो भारत तो छोड़े, ये हकबका करके, ठीक है, पूरा तरीका से, लेकिन बाहर जा करके खेती बाड़ी किए। सब यूपीएससी थोड़ी निकालता है प्यार में पागल लोग, कुछ ही लोग निकालता है, बाकी तो सब तो बेगा, बेगारी रहता है, ठीक है। तो ये जो है ना सिन्हा साहब पूरी तरीका से अधिक अन्न उपजाने की बात करने लगे, मतलब कि खेती बाड़ी फिर चालू कर दिए। तो ये बात यहाँ पर महत्वपूर्ण हो गया, इससे सब कुछ समझ में आ गया। सिन्हा साहब ये समझ में आ गया। सजना हम वहां बोले सजला याद कीजिएगा उससे, ठीक है। सजना को पूरा तरीका से पटाने के लिए रामलीला उनके साथ खेलना चाह रहे थे, तो रामलीला हो गया। उसके बाद जो है यहाँ पर गेंदा और गुलाब लेके पहुंचे, तो गेंदा और गुलाब इनका कहानी है, याद रखेंगे गेंदा गुलाब, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो गेंदा गुलाब में पिटा गए, तो सनसनाता हुआ सपना दिखा, तो सनसनाता हुआ उपन्यास इनका है, ठीक है। उसके बाद रूपांतरण हुआ इनका दिमाग में, रूपांतर हुआ इसका दिमाग, और उसके बाद भारत छोड़े और खेती बाड़ी चालू किए, अधिक अन्न उपजाओ। तो इस तरह से सिन्हा साहब से लेकर के और अन्न उपजाने तक जो है इनका पूरा तरीका से जितना भी यहाँ पे कहानी, उपन्यास और नाटक है वो रख दिए। तो इसको थोड़ा सा आप एक बार रिलेट करिएगा अच्छे से चीज़ों को, हमारे द्वारा जो बोला गया है ना वो कोई दिल पर नहीं लेंगे, ठीक है। अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग का एक लाइक जो है ना वही हमको प्यार और सपोर्ट देता है और काम के प्रति मतलब इच्छा जागृत करता है आगे बढ़ाने का, ठीक है। नहीं तो एक जरा सा इच्छा नहीं करता है, दिल टूट गया पूरे तरीका से। हम सोच रहे हैं कि इंतजार कर रहे हैं कब पाँच के सब्सक्राइबर होगा, ठीक है, पाँच के सब्सक्राइबर, दस नहीं सोच रहे हैं, पाँच के, उससे में भी इतना लेट लग रहा है तो हम कहें कि नहीं लगता है कि पता नहीं ऊपर वाला की मर्जी नहीं है क्या, इतना मेहनत करते हैं लेकिन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। पाँच के सब्सक्राइबर तीन चार सौ घट रहा है लेकिन नहीं हो पा रहा है, ठीक है। लाइक तो छोड़िए लेकिन ये भी नहीं बढ़ पा रहा है, कुछ नहीं वैसा हो रहा है। आप लोग पता नहीं मतलब कितना साथ दे रहे हैं, लेकिन जहां तक है कि जो देख रहे हैं वो साथ दे ही रहे हैं, बाकी ऊपर वाला पर डिपेंड करता है, हम मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे। अब इसके साथ साथ कहानी वहानी वाला थोड़ा याद कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए यहाँ झारखंड में साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार इन्हीं के नाम पर दिया जाता है, राधा कृष्ण के नाम पर दिया जाता है। तो ये चीज थोड़ा सा याद कर लीजिएगा। जैसे सिन्हा साहब, सिन्हा साहब का जो है ये कहानी है ये, और उसके बाद यहाँ पे सजला ये कहानी है, और यहाँ पे जो रामलीला ये कहानी है, ये तीन कहानी हो गया। और एक ये चौथा भी गेंदा और गुलाब ये भी कहानी है, ठीक है। उसके बाद सनसनाता हुआ सपना और ये रूपांतर, ये दोनों उप, उपन्यास है। उसके बाद जो है यहाँ पे भारत छोड़ो और अधिक अन्न उपजाओ, ये दोनों नाटक है, ये दोनों नाटक है। तो इसको बाद में थोड़ा याद कर लीजिएगा, इसको नहीं भी याद करेंगे तो चलेगा, मेन ये वाला याद कर लीजिएगा क्योंकि ये सीधे सीधे क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। थोड़ा सा पांच के भी पहुंचाइए आप लोग, थोड़ा साथ दीजिए, बस रिक्वेस्ट है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, विद्याभूषण।
विद्याभूषण के द्वारा क्या लिखा गया है? चेहरे के नीचे चेहरा, चेहरे के नीचे चेहरा, ये कहानी है इनका विद्याभूषण का। तो इसको कैसे याद करेंगे? विद्याभूषण चेहरे के नीचे चेहरा। तो देखिए जब ना आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं, जैसे कोई लड़की किसी लड़का से मिली तो शुरुआत में मिली तो उसको तेज देख करके उसके साथ फंस गई, ठीक है, उसके साथ फंस गई कि बड़ी मतलब इसके पास विद्या भरा हुआ है। लेकिन जब उसके साथ रहने लगी बराबर तो पता चला कि इसके चेहरे के नीचे का चेहरा तो कुछ और दिखता है। मतलब कि शुरुआत में जब मिली ना तो उसका चेहरा देखी तो उसमें लगा कि बहुत विद्वान आदमी है, इसके साथ फंसना चाहिए, तो फंस गई। अब उसके बाद जब वो फंस गई तो उसके बाद जब रहने लगी लगातार, तब उसके बाद उसको पता चला कि इसका विद्या में भूसा भरा हुआ है, तब इसके चेहरे का नीचे का चेहरा कुछ और है, चेहरे के नीचे का चेहरा कुछ और है। देखिए जब तक चेहरा दिख रहा है तो उसमें विद्वता का परिचय होता है कि ये विद्वान है, लेकिन जब चेहरे का नीचे का चेहरा दिख जाता है तब आदमी कहता ना बाप ये कुछ औरे हो, और ये कुछ औरे न हो मतलब विद्या में भूसा पड़ल हो, ठीक है। तो कुल मिलाकर विद्या भूषण चेहरे का नीचे का चेहरा, विद्या में अगर भूसा पड़ गया है तो उसके चेहरे का नीचे का चेहरा नकाब दिख जाएगा, क्या है वो, ठीक है। तो इस तरह से याद कीजिए, ये कहानी है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। ट्रिक कैसा लग रहा है लाइक करके बताइएगा, कमेंट थोड़ा कमो करिएगा तो चलेगा, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा भाई, एकदम रिक्वेस्ट है, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे ररेंद्र, ररेंद्र से क्या याद करना है, मतलब गायब होता हुआ देश, ररेंद्र गायब होता हुआ देश। अब इसको कैसे याद करेंगे, ररेंद्र गायब होता हुआ देश। जैसे ना कोई कहीं दूर जा रहा होता है या तो हमसे दूर जाता हुआ दिखता है और वो गायब होता हुआ दिखता है, तो हम लोग बोलते हैं अरे रे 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 ऐसे, ठीक है। तो अरे रे रे ऐसे बोलते हैं तो ररेंद्र, और वो कहाँ जा रहा है तो गायब होता जा रहा है। जैसे कोई बच्चा या कोई भी व्यक्ति जैसे कुआं तालाब में डूब रहा है तो अरे रे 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 ऐसे बोलते हैं ना, इसका मतलब वो डूब गया, ठीक है, मतलब गायब हो गया। तो गायब हुआ होता हुआ देश ररेंद्र, गायब होता हुआ देश ररेंद्र। कोई भी हमसे दूर हटता है ना और गायब होता है तो हम लोग उसको रोकने के लिए बोलते हैं अरे रे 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 सुनो ऐसे, तो मतलब हो गया वही गायब होता हुआ देश। ये उपन्यास है किसका, ररेंद्र का। तो याद रखिएगा, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं हवलदारी राम गुप्ता हलधर, हवलदारी राम गुप्ता हलधर। देखिए इसका क्या है, कंगाल की बेटी, ठीक है, कंगाल की बेटी ये उपन्यास है। हवलदारी राम गुप्ता हलधर का क्या है, कंगाल की बेटी। तो इसको कैसे याद करेंगे, देखिए हवलदारी और इसके बाद कंगाल की बेटी से इसको जोड़ दीजिए। देखिए यहां पर एसपीडीसी का बाल बच्चा थोड़ी है, ये हवलदार का है, तो हवलदार का बच्चा कंगाले न रहेगा। ऐसा थोड़ी यहाँ पर कि डीसी एसपी और बहुत बड़े बड़े ऑफिसर का बाल बच्चा है जो कंगाल नहीं रहेगा। तो ये हवलदार का बेटा है या हवलदार की बेटी है, बेटा नहीं है, हवलदार की बेटी है, तो कंगाले न रहेगी, ठीक है। कंगाल के ऊपर में क्या रहेगी ये, इसके पास इसका बाप जब ये हवलदार है तो उसकी बेटी कंगाल रहेगी, तो कंगाल की बेटी हवलदारी राम गुप्ता हलधर कंगाल की बेटी, ठीक है। जैसे कंगाल की बेटी बेचारा मेहनत करेगी, आगे बढ़ेगी। ऑफिसर की बाल बच्ची रहती तो तीन चार गो को लेकर ना घूरल चलती रोडवा में, ठीक है। और वो चीज़ है, बल्लब जाती, बड़ा बड़ा शोरूम में घुसती, फिर उसके बाद कौन सी कौन सी होता है वो सब, मतलब कौन सी कौन सी में जाती है जो पी पा करके डांस उन्स करती, तो सब करती। लेकिन ये बेचारी हवलदार की बेटी है तो कंगाल की बेटी होगी कुल मिलाकर। तो ये ऐसे याद कर लीजिएगा, थोड़ा सा रिलेट कीजिए, चीज़ों को रिलेट कीजिए तो लंबे समय तक याद रहेगा। हमारे साथ तीन चार ठो दोस्त पढ़ते थे, ठीक है, आपको बता देते, तो वो सब हम ऐसा ही ट्रिक से याद करवाते थे, ठीक है, क्योंकि इत्तेफाक से वो सब का लीडिंग हम ही करते थे, ग्रुप लीडिंग, तो वो सब सब ऑफिसर लगभग बन गया, ठीक है। तो जब टेस्ट हम लोग लिखते थे ना JPSC का, तो उसमें ये क्वेश्चन आ जाता था जो ट्रिक से रहता था, तो सब आगे खड़ा हो जाता था और खड़ा होकर के पीछे देखकर हंसता था, तो हम समझ जाते थे कि टेस्टवा में लगता है पेपरवा में आ गया क्वेश्चन, इसीलिए हंस रहा है, ठीक है। हम क्या एकदम मारते जाओ मारते जाओ ऐसे। हालांकि बाद में जब मतलब बन जाता है ऑफिसर तो बदल जाता है। हम बहुत यहाँ पर कोशिश किए थे कि एक बार दो बार बोले सबको कि यार तुम लोग सफलता का राज थोड़ा सा बता दो कि कैसे बना कैसे पढ़ा, थोड़ा सा चैनल पर बता दो, हमरा भी कॉपरेट हो जाएगा। लेकिन आ, किसी ने ना नहीं कहा, मतलब कहा कि टाइम निकाल करके हम जरूर करेंगे, टाइम निकाल करके जरूर करेंगे। उसके बाद लेकिन आज तक फिर वो सब वीडियो नहीं दिया, ठीक है। तो फिर उसके बाद हम भी नहीं कुछ बोलने के लिए गए, हम सोचे कि भाई बिजी होगा और बार बार कहना सही नहीं है, क्योंकि अब हमारे साथ तीन चार साल पढ़ा, तीन चारों, अब अगर हम बार बार उस सबको फोर्स करेंगे कि नहीं तुम देवे करो देवे करो, तो वो सब सोचेगा कि लगता है पढ़ें तो ये एहसान मांग रहा है ऐसा, तो इसलिए हम नहीं फिर बोलने के लिए गए। हमके बड़ा आदमी हो गया, वो ऑफिसर है, तो इंसान बदल जाता है। कुछ लोग तो नहीं बदलते हैं, लेकिन कुछ लोग बहुत ज़्यादा बदल जाते हैं। खैर हम नाम नहीं लिए इसलिए कि, कि थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर है, अब जाने दीजिए, वो सब चीज़ें हैं अपने जगह पर, आप लोग थोड़ा साथ दीजिए हमको, ठीक है, क्योंकि अंदर से इंसान जो है ना, एक चीज़ है, हम उन सबको बहुत धन्यवाद कहते हैं जो PDF कर दे, ठीक है, क्योंकि जो हम पढ़ा रहे हैं, पढ़ाने के लिए जो भी खरीदे थे वो किसी न किसी व्यक्ति से हम ये लिए थे, ठीक है। पैसा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ रहा था, लेकिन क्या है कि सारा हम वापस दे दिए, ठीक है। खुशी की बात ये है कि सब वापस दे दिए। और उसके बाद अभी भले मेरे पास कुछ नहीं है, इतना ठंडा में भी हम शर्ट पे हैं, मतलब मेरे पास स्वेटर तक भी बढ़िया नहीं है, लेकिन क्या है कोई दिक्कत नहीं है इससे, मतलब चलेगा, मतलब बस आप लोग थोड़ा साथ दीजिए, ठीक है। आगे देखते हैं द्वारका प्रसाद। द्वारका प्रसाद जो है आदमी एक लिखे हैं और घेरे के बाहर, घेरे का बाहर, एक आदमी और एक घेरे का बाहर, तो याद रखेंगे आदमी इनका नाटक है और घेरे का बाहर क्या है, उपन्यास है, ठीक है। तो याद रखना है यहाँ पे। अब देखिए इसको कैसे याद करना है वो देख लीजिए ट्रिक से। द्वारका प्रसाद, तो देखिए ये द्वारका प्रसाद द्वार के बाहर ही होना चाहिए, ठीक है, तो शायद ये अंदर घुस गए थे, तो उनका घर वाला लोग बोला का आदमी हो जी, तुम घेरे के बाहर होना चाहिए तो तू अंदर घुस गया, ठीक है, तो फिर वो बेचारा बाहर गया, ठीक है। द्वारका प्रसाद, द्वार पर रहने वाला, तो घेरे के बाहर रहना चाहिए, तो उसमें घर वाला लोग बोला का आदमी हो यार, बाहर रहो, ठीक है, तो घेरे के बाहर रहो, ठीक है, तो आदमी और घेरे के बाहर, ये किनका है, द्वारका प्रसाद, द्वार के बाहर रहो, क्या आदमी हो जी, ठीक है। ऐसे याद रखिएगा, मतलब आप अपने तरीका से भी ट्रिक बना सकते हैं, किसी का ट्रिक आप लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपका ट्रिक जो है मतलब सूट बैठ रहा है मेरा वाला तो कीजिए, और नहीं तो फिर अपना भी बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे गोपाल प्रसाद मंजुल, ठीक है, गोपाल प्रसाद मंजुल, ये है पूनम एक याद, गोपाल प्रसाद मंजुल पूनम एक याद, ये उपन्यास है। अब इसको कैसे याद रखेंगे, तो देखिए गोपाल प्रसाद मंजुल को कर दीजिए यहां पर मजनू, ठीक है, मंजुल को क्या कर दीजिए, मंज मजनू, ठीक है। अब मजनू कर देंगे तो मजनू को ही दिखता है पूनम एक याद, ठीक है, वो रतिया में सुतेगा और पूनम एक याद करेगा, ठीक है। बाद में पूनम एक दिन मिलेगी, दूसरा दिन किसी और के साथ, तीसरा दिन किसी और के साथ, और फिर उसके बाद ये गोपाल जो है मजनू, उसको पता चलेगा कि रात और दिन कुछ पता नहीं चलेगा, ठीक है। ऐसा ही होता है लोग, ठीक है। आज के समय में प्यार जो है ना वो मतलब सवेरे शाम जिस तरह बदलता है वैसा ही होता है, ठीक है। तो इस तरह का स्थिति पहले जन्म जैसा थोड़ी है कि सातों जन्म हम कसम खाते हैं तुम मेरे साथ रहेंगे, लड़का भी नहीं कहता कि तू सात जन्म तक रहो, सो तुम दूसरा देखो दूसरा देखेंगे हम भी, मतलब सात जन्म के लिए नहीं एक जन्म सोचते हैं, ऐसा लड़का लोग सोचता है, हम नहीं सोचते हैं, मतलब लड़का लोग का सोच है ये, ठीक है। तो ये चीज़ है गोपाल प्रसाद मंजुल से याद रखना मजनू, ठीक है। अब मजनू लोग को पूनम एक याद आने लगता है, ठीक है, पूनम एक याद आने लगता है, ठीक है, क्योंकि मजनू के अलावा जो पढ़ने लिखने वाला को पूनम थोड़ी याद आएगा, ठीक है। तो इसको एकदम पूरी तरीका से याद कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं अशोक कुमार आंचल, ठीक है, अशोक कुमार आंचल, ठीक है, ये क्या है, पागल खाना नाटक है इनका, ये बहुत इंपॉर्टेंट नाटक है पागल खाना, बार बार पूछता है, ठीक है। अशोक कुमार आंचल पागल खाना, हम इसको ऐसे याद किए हैं, अशोक जो है ना मेरे पापा का नाम है, ठीक है, बाबूजी का नाम है, तो वो हम ऐसे याद कर लिए थे, हमारा बाप जो है पागल है, ठीक है, तो पागल खाना हम ऐसे ही याद कर लिए थे, हमारा बाप जो है वो पागल है, ठीक है, हमारा बाप जो है वो पागल है। और सही में दिमाग थोड़ा ख़राब करते हैं, जैसे कोई काम करने के लिए बोलेंगे कि जाइए बुलाया गया है वहाँ जाके काम कीजिए, तो पता चलेगा पेपर ले लिए तो दिन भर पेपरे पढ़ते रहेंगे, फिर जाएंगे और उसके उनके सामने जाकर खड़ा हो जाएंगे, फिर उसके बाद उनको याद आएगा कि कुछ काम बोलल गया था, तो उसके बाद उठ करके वो जाएंगे, ठीक है। तो कुल मिला के हम कहते हैं कि नहीं ये आधा पागले इंसान है, ठीक है। तो ये अशोक कुमार ऐसे याद रखेंगे पागल खाना, ठीक है, हमारे बाबूजी के नाम से याद कर लीजिए अशोक कुमार पागल खाना, ठीक है। तो इस तरह से मतलब भूलिएगा नहीं, ठीक है।
उसके बाद आगे यहाँ पर है श्रवण कुमार गोस्वामी, ठीक है, श्रवण कुमार गोस्वामी। और श्रवण कुमार से संबंधित आपको पता ही है बात, मतलब माता पिता को पूरा तरीका से मतलब कांवरिया में लेकर के घूमना चालू किए थे। और ये एक टुकड़ा सच है, एक टुकड़ा सच, ठीक है, उपन्यास है इनका, ठीक है, श्रवण कुमार गोस्वामी, एक टुकड़ा सच, भारत बनाम इंडिया। देखिए जब हम रियल में भारत की बात करते हैं ना तो श्रवण कुमार जैसे व्यक्ति सामने आते हैं, ठीक है। और जब इंडिया का बात करते हैं तो वो आज के समय में जो एगो नायिका फिल्म आया था ना, राम सीता लक्ष्मण को अलगे तरीका से प्रस्तुत कर दिया, उस तरह का बात आता है। तो कुल मिलाकर रियल भारत उसी में है, मतलब श्रवण कुमार से रियल भारत दिखता है कि मतलब एक माता पिता को अपने कंधों पर उठा करके पूरा भारत भ्रमण कराएं, तो इस तरह का बात एक भारत में ही हो सकता है, इंडिया में नहीं। तो इसीलिए वर्सेस हो गया, ठीक है, इसीलिए वर्सेस हो गया भारत बनाम इंडिया, ठीक है। अभी भी चल रहा है भारत में भारत बनाम इंडिया, समझे, अभी सब जगह इंडिया की जगह पर भारत लिखा गया है, ठीक है। तो भारत बनाम इंडिया, श्रवण कुमार, श्रवण कुमार, ठीक है। और एक टुकड़ा सच है, एक टुकड़ा सच है कि अपने माँ और अपने पिताजी को अपने कंधों से उठा करके श्रवण कुमार ने मतलब भ्रमण किया था। तो ये मतलब मतलब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा ऐसे ही याद कीजिएगा, दोनों उपन्यास है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा भी रिलेट हो जाएगा ना तो एग्जाम में आपका क्वेश्चन मरा जाएगा, मतलब कि भूलिएगा नहीं, ठीक है। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे जगरामी नारायण, जगरामी नारायण, ये तो नामे से जगरामी नारायण मतलब जग, जगराम, ठीक है, जगरामी नारायण जगराम, जगरामी नारायण जगराम, जगरामी नारायण जगराम, ठीक है। और ये कुरमाली रचना है, जगरामी नारायण जगराम, जगरामी नारायण जगराम, जगरामी नारायण जगराम, ऐसे याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेठा पाला निरंजन महतो, नेठा पाला निरंजन महतो, नेठा पाला निरंजन महतो, बाबू सोना जिंदाबाद, बाबू सोना जिंदाबाद, बाबू सोना जिंदाबाद, बाबू सोना जिंदाबाद, नेठा पाला निरंजन महतो, नेठा पाला निरंजन महतो, नेठा पाला निरंजन महतो, बाबू सोना जिंदाबाद। एकदम ऐसे याद कीजिएगा, ठीक है। एकदम ऊर्जा आ जाना चाहिए, ठीक है। जहां पर आप पढ़ रहे हैं ना, मतलब एक माहौल बन जाना चाहिए कि नहीं आज तो कुछ है, बात हो रहा है साहित्य साहित्यकार का, ठीक है। तो इस तरह का देखिए आप ही लोग का प्यार जो है वही मिलता है, तो हमको लगता है रियल में अभी के समय में बस आप ही लोग से जुड़े हुए हैं, बस यही है, मतलब यही मेरा परिवार है, यही सब कुछ है रियल में, और उसके बाद आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हम आप ही लोग से बात कर लेते हैं, पढ़ाने समय रिकॉर्ड करने समय ऐसा लगता है कि हम आप लोग से बात कर रहे हैं, ठीक है, और इसीलिए इस तरह से बोल भी पाते हैं, ठीक है। बस आप लोग का इसी तरह से प्यार बना रहे, थोड़ा साथ मिलता रहे बस, और कुछ नहीं चाहते हैं, बस थोड़ा सा आप लोग का प्यार मिलेगा तो लगेगा कि चलो हम भी कुछ कर पा रहे हैं, ठीक है। आप लोग का साथ ही जो है वो बहुत बड़ा बात हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे कर्मा गीत, कर्मा गीत जो है बुद्धू भगत, कर्मा गीत बुद्धू भगत का है और ये कुरमाली रचना ये भी है, ठीक है। अब यहाँ पर इसको कैसे याद करेंगे, कर्मा गीत बुद्धू भगत। देखिए कर्मा गीत आज के समय में कौन गाता है कर्मा गीत, तो इसको सब लोग कहा बुद्धू है का जी। जैसे कर्मा गीत आया तो दिमाग में आना चाहिए कि अरे आज के समय में कौन गा रहा है जी कर्मा गीत, मतलब बुद्धू है का जी, तो बुद्धू भगत, कर्मा गीत बुद्धू भगत से संबंधित है। और ये मतलब याद रखेंगे इस तरह से, अभी के समय में फोक डांस होता है और उसके बाद कौन सा कौन सा डांस होता है जिसमें एकदम डीजे उजे लगाकर उछल उछल करके सब महिला पुरुष सब डांस करता है। तो ये बुद्धू भगत पड़ल है कर्मा गीत के पीछे। अब इस समय में वो पीता है लोग बार उर में का का डांस उन्स करता है, अलग ही दुनिया का डांस होता है आज के समय में, ठीक है। तो ये याद रखना है यहाँ पे बुद्धू भगत कर्म मतलब कर्मा गीत, ठीक है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये बार बार पूछा गया है, अनंत सहाय अखोरी। अनंत सहाय अखोरी ग्रह का फेर, ये नाटक है। अनंत सहाय अखोरी ग्रह का फेर ये नाटक है। अब इसको कैसे याद करेंगे अनंत सहाय अखोरी को, तो ग्रह का फेर ये कैसे याद करेंगे, तो देखिए अनंत, अनंत क्या है, ग्रह जो है हमारे देखेंगे तो आठ ग्रह है, उसमें बहुत सारा सौर मंडल है, बहुत बड़ा एरिया है, मतलब बहुत बड़ा एरिया में ग्रह का फेर है। रियल में जैसे ना होता है कि आप किसी लड़की, एक लड़की को दिल दे दीजिए तो वो ग्रह का फेर है समझिए, उसको वो आपको नहीं समझ में आएगा कि वो कहाँ कहाँ उसका दिमाग चल रहा है, ठीक है। अगर आप उसको गलती से खुदा समझ गए तो वो यही बोलेगी कि खुदा एक का नहीं होता है, बहुत का होता है। तब आपको बड़ी पछतावा होगा कि हम तो मतलब मजाक मजाक में नहीं, बिल्कुल प्यार में इसको खुदा समझ गए और इसने कहा खुदा किसी एक का नहीं होता, बहुत का होता है। तो पता चलेगा कि बहुत का, कल आपके साथ मोटरसाइकिल में घूम रही थी, परसों किसी और के साथ नजर आएगी, नरसों किसी और के साथ नजर आएगी। देखिए मतलब कि आप अगर सही मायने में आगे बढ़ना चाहते हैं ना तो दिमाग में रखिए, अगर आपको बाज की तरह उड़ान भरना है तो रियल में तितलियों के पीछा छोड़ना पड़ेगा। देखिए अब तितलियों को पीछा क्यों छोड़ने का बात कर रहे हैं, क्योंकि बाज जो है ना उसको हवा कुछ नहीं बिगाड़ पाती है, वो एकदम आसमान की बुलंदियों पर ऊपर चढ़ता ही जाता है, चढ़ता ही जाता है, चढ़ता ही जाता है। लेकिन तितलियां जो होता है ना उसके पीछे जब पड़िएगा तो तितलियां जो होता है वो अभी जैसे हवा चला तो आपसे उड़ी और दूसर का पर जाकर बैठ गई, क्योंकि उसके अंदर में इतना पावर नहीं है कि आपके साथ वो चिपक के रहे, वो दूसरे के पास चल जाएगी। और उसके बाद फिर हवा चलेगा ना तो वो उसके पास चिपकल नहीं रहेगी, वो फिर उड़ जाएगी और किसी और पास चल जाएगी। अब फिर उसके पास गई और फिर अगर हवा चला तो फिर वो उड़िया जाएगी, क्योंकि तितलियों का इतना पावर नहीं है कि वो हवा के झोंकों को सह ले, ठीक है। तो ये, ये स्वभाव अगर है तो इसीलिए बोलते हैं कि तितलियों के पीछे मत रहिए, बाज की तरह उड़िए, क्योंकि बाज को हवा भी कुछ नहीं कर पाता है। अगर हवा नीचे जब चलता है ना तो, तो ऊपर समताप मंडल को ऊपर उड़े लगता है, बोलता है तू नीचे चल, हम चलते हैं ऊपर, ठीक है। तो वो बाज की तरह उड़ान भरिए और आगे बढ़िए, क्योंकि वो जरूरी होता है। जिंदगी अगर जीना है तो तितलियों के सहारे नहीं जिया जा सकता है, ठीक है। हम हमेशा बोलते हैं आगे बढ़िए, खूब मेहनत कीजिए, ठीक है। तो ये मतलब कुल मिलाकर वही हुआ कि एक के चक्कर में आप पढ़िएगा तो ठीक है, अनंत सहायक कोरी का है तो ग्रह का फेर हो जाएगा, मतलब ये गो के चक्कर में पड़िएगा, ठीक है। तो ये स्थिति बनता है। तो कुल मिलाकर कैसा लगा वीडियो, और ये वीडियो इस तरह का साहित्य का आगे चाहिए, आपको लगता है कि इस तरह का हम पूरा बता सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इस तरह का अगर आपको वीडियो चाहिए तो लाइक कीजिए वीडियो को। लाइक अगर हम देखेंगे अच्छा है, चैनल अगर अच्छा लोग सब्सक्राइब किया तो हम इस सीरीज को फिर आगे लेकर के आएंगे और आप लोग को पूरा साहित्य साहित्य का सब याद करवाएंगे। आपको हम बता रहे हैं ना, कुछ भी चीज़ नहीं छोड़ेंगे, पूरा रटवा देंगे और पूरी तरीका से ऐसा ऐसा ट्रिक बनाएंगे कि जिसमें आप लोग मज़े से पढ़िएगा, ठीक है। लेकिन थोड़ा साथ दीजिए प्लीज़, बहुत ज़रूरी है आप लोग का हेल्प। अगर आप लोग का सहयोग नहीं मिलेगा तो हम नहीं पढ़ा पाएंगे, कोई दूसरा काम हमें करना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा होता जा रहा है और सब्सक्राइबर मतलब बहुत कम है, तो हमको बुरा लगता है कि इतना कम सब्सक्राइबर में इतना ज़्यादा वीडियो दे दिए, क्या करेंगे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा हमको साथ दीजिए। कुछ पठार पहाड़ को देखेंगे, यहाँ से भी बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे आप JPSC दे चाहे jssc का कोई भी एग्जाम देंगे तो पक्का यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो बहुत अच्छा तरीका से मैप से समझाया गया है और कुछ विशेषता और बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है उसको भी यहाँ लिखा गया है। तो बिल्कुल आप अच्छे से देखिएगा और पूरा भी देखिएगा, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। आप लोग के लिए इतना सारा मेहनत किया जाता है, बिल्कुल मैप से हम बताने का प्रयास करते हैं। तो कुछ पहाड़ और पठार को देखेंगे जहाँ से सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जो बनता है वो भी यहाँ पे लिखा गया है पहाड़ पर्वत से। तो झारखंड जो है पठारी क्षेत्र है, तो पक्का यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो हो सके तो आप लोग इसी तरह से मैप बना लीजिएगा और सब कुछ लिखते भी चलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एक एक चीज़ को यहाँ से जानते हुए चलते हैं। तो चलिए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए पूरा झारखंड जो है वो देखा जाए तो एक प्रकार से छोटा नागपुर का पठार है। तो पठारी क्षेत्र यहाँ पे अच्छा खासा एरिया में देखने को मिलेगा और अलग अलग जगहों पर अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे आते हैं और इसको डिटेल से समझते हैं पठारी क्षेत्र में पाट क्षेत्र को, ठीक है। देखिए ये लातेहार का जो क्षेत्र है, पाट क्षेत्र को देखते हैं सबसे पहले। देखिए इसका सबसे पहले ये पूछा जाता है कि इसका औसत ऊंचाई कितना है। लातेहार का जो पाट क्षेत्र है इसकी औसत ऊंचाई कितना है, तो याद रखेंगे 900 से 1100 मीटर इसका ऊंचाई है, ठीक है।
900 से 1100 इसका औसत ऊंचाई है। आकार देखा जाए तो आकार कैसा है, त्रिभुजाकार। आकार कैसा है, ट्रायंगल शेप का है। मतलब देखा जाए तो ये लातेहार में देखने को मिलेगा, ठीक है, लातेहार में भी देखने को मिलेगा, फिर उसके बाद गुमला में और लोहरदगा के क्षेत्र में देखने को मिलेगा। ज़्यादा एरिया जो है ना आपको देखने को कहाँ मिलेगा, तो ये लातेहार के क्षेत्र में मिलेगा, तो इसको ध्यान में रखना है। इसके बाद आगे देखते हैं ये कुछ महत्वपूर्ण जो पठार क्षेत्र है, पाट क्षेत्र जिसकी ऊंचाई ज़्यादा है, जैसे नेतरहाट का पठारी क्षेत्र देखेंगे, इसका ऊंचाई 1180 मीटर है। गणेशपुर का पठार जो है इसका ऊंचाई 1171 मीटर है। और उसके बाद यहाँ पे है जमीरा का पठार 1142 मीटर है, ठीक है। तो याद रखेंगे ये पाट क्षेत्र है पूरा तरीका से, इसी पाट क्षेत्र के बारे में हम यहाँ पे अध्ययन कर रहे हैं पूरा तरीका से, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। फैला हुआ कहाँ पे है, तो इसका फैलाव देखा जाए तो सबसे ज़्यादा लातेहार में, लातेहार, ठीक है। इसके बाद कहाँ पे है, तो यहाँ पे लोहरदगा, लोहरदगा, लोहरदगा के बाद कहाँ पे है, गुमला, गुमला, गुमला में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन बनेगा। और रांची देख लीजिए, यहाँ रांची है और इस तरह का रांची का शेप बनता है, तो रांची के उत्तर पश्चिम में, रांची के उत्तर पश्चिम में स्थित कौन सा है, तो ये पठारी क्षेत्र है, पाट क्षेत्र, लातेहार का पाट क्षेत्र या नेतरहाट का पाट क्षेत्र बोलिए, या पाट क्षेत्र जो है वो रांची के किस ओर है, तो उत्तर और पश्चिम की ओर है, उत्तर पश्चिम की ओर है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, थोड़ा ध्यान में रखिएगा। इसके बाद आते हैं यहाँ पे दक्षिणी छोटा नागपुर का पठार और उत्तरी छोटा नागपुर का पठार। देखिए दक्षिणी छोटा नागपुर का पठार ऐसे ऐसे करके देखिए, ये लातेहार का टोरी है, देखिए यहाँ पे लातेहार का ये जो क्षेत्र है ये टोरी है, और यहाँ से इस तरह से एक नदी निकलती है, ये मोटा जो हम करते जा रहे हैं ना, ये नदी निकलती है इस तरह से, और ये जो नदी है ये दामोदर नदी है। कौन सा नदी है, दामोदर नदी। ये जो करियक्का है ना, जो मोटा कर रहे हैं, ये है दामोदर नदी। करमाली जनजाति इसकी पूजा करती है। सबसे विश्व की प्रदूषित नदी में से एक है, मरुस्थल भी इसको कहा जाता है, मतलब बहुत प्रदूषित नदी है कौन, दामोदर नदी, ठीक है। तो ये जो लातेहार के टोरी क्षेत्र से निकली, तो देखा जाए ना तो इधर दक्षिणी छोटा नागपुर, इस साइड में दक्षिणी छोटा नागपुर और ऊपर में उत्तरी छोटा नागपुर देखने को मिलेगा। तो यहाँ बताने का मतलब सिर्फ ये हुआ कि उत्तरी छोटा नागपुर और दक्षिणी छोटा नागपुर को बांट देती है कौन, दामोदर नदी, इसीलिए इतना मोटा बता दिए, ठीक है। बाकी फिर इधर चली जाती है कहाँ पे, पश्चिम बंगाल में चली जाती है, ठीक है। और बंगाल की शोक भी दामोदर नदी को कहा जाता है। तो याद रखिएगा लातेहार के टोरी क्षेत्र से निकलती है दामोदर नदी और उत्तरी छोटा नागपुर और दक्षिणी छोटा नागपुर को दो भागों में बांट देती है। तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा।
अब बात आता है दक्षिणी छोटा नागपुर को देख लेते हैं। यहाँ पे दक्षिणी छोटा नागपुर को पढ़ लेते हैं। तो देखिए दक्षिणी छोटा नागपुर का औसत ऊंचाई कितना है, तो ये 600 मीटर है, ठीक है। कहीं कहीं आपको 700 मीटर भी देखे देखने को मिलेगा, ठीक है, कहीं कहीं 700 मीटर भी मिलेगा, लेकिन औसत इसकी ऊंचाई ज़्यादातर जगह मिलेगा 600 मीटर इसका औसत ऊंचाई है। और यह विश्व का एकमात्र जो स्थल है जो समप्राय मैदान है। समप्राय मैदान का मतलब सिंपल से जानिए, जैसे कि आप ऐसे ऐसे चढ़ रहे हैं चढ़ रहे हैं पहाड़ी क्षेत्र चढ़ रहे हैं और ऊपर चढ़ गए तो एकदम पूरा मैदान लगवे ना करेगा कि पहाड़ी पर चढ़ गए हैं, 700 600 650 मीटर ऊंचा पर हैं, लेकिन रियल में आप ऊंचाई पर हैं। रांची मतलब एक बहुत अच्छा हिल स्टेशन टाइप का है और वो अच्छा शहर भी है, इसीलिए झारखंड का शिमला भी बोलते हैं, झारखंड का उसको देखा जाए तो स्विट्जरलैंड भी बोलते हैं, उसके बाद झरनों का शहर भी बोलते हैं, शहीदों की नगरी भी रांची को बोलते हैं। तो ऊंचाई पर है ना, इसीलिए इसको मतलब झारखंड का शिमला भी बोलते हैं, क्योंकि अच्छा खासा ऊंचाई पर है और ऊपर में चल जाएंगे तो आपको नहीं पता चलेगा कि हम इतना ऊंचा पर चढ़े हैं, ठीक है। तो ये संप्राय मैदान का एग्जाम्पल है कौन, रांची का पठार, याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ऊंचाई औसतन याद रखेंगे और ये इसका संप्राय मैदान है, ये याद रखेंगे। अब यहाँ पर आता है उत्तरी छोटा नागपुर का पठार, ये हो गया दक्षिणी छोटा नागपुर। रांची का पठार को हम कहेंगे दक्षिणी छोटा नागपुर का पठार, ठीक है, दक्षिणी छोटा नागपुर का, ठीक है, दक्षिणी छोटा नागपुर का पठार कहेंगे। उत्तरी छोटा नागपुर का पठार को हम लोग क्या कहते हैं, तो हजारीबाग का पठार भी कहते हैं, उत्तरी छोटा नागपुर का पठार। देखिए उत्तरी छोटा नागपुर का पठार अगर देखेंगे ना तो ये बड़ा सा एरिया उत्तरी छोटा नागपुर का देखा जाए तो ये बड़ा सा एरिया अगर देखा जाए तो इसको थोड़ा सा मोटा ले लेते हैं पेन, जिससे कि आप लोग थोड़ा अच्छे तरीका से समझेंगे। देखिए ये जो है ना, ये एकदम जो रेड वाला हम घुमा रहे हैं, यहाँ से लेकर के ये पूरा ये पूरा जो है वो देखने को मिलेगा कौन सा एरिया, तो ये उत्तरी छोटा नागपुर का पठार। तो ये जो है ना एकदम ये जो हम घुमा रहे हैं, ठीक है, मोटा सा मतलब एनाकोंडा जो सांप है ये जो घुमा रहे हैं, तो ये पूरा एरिया हो गया उत्तरी छोटा नागपुर, बहुत ही बड़ा है, ठीक है, उत्तरी छोटा नागपुर बहुत बड़ा है। अब उत्तरी छोटा नागपुर का देखा जाए ना तो बीच में से ऐसे काटा जाता है, ये बीच में से ऐसे कटता है, तो ये जो नीचे हो गया ना ये ऊपरी भूमि है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये है ऊपरी भूमि, ऊपरी भूमि मतलब उत्तरी छोटा नागपुर का ऊपरी भूमि, और ये जो ऊपर लग रहा है ना ये है निचली भूमि, ठीक है, ये है निचली भूमि। तो याद रखेंगे यहाँ से सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये क्या है, तो देखिए ये जो है ना ऊपर जो दिख रहा है, ऊपर जो दिख रहा है ये वाला पोर्शन वो निचली भूमि है, निचली भूमि, और नीचे जो दिख रहा है ना ये क्या है, ये है ऊपरी भूमि। तो याद रखेंगे इसका ऊंचाई जो है निचली भूमि का, देखिए निचली भूमि का औसत ऊंचाई जो है निचली भूमि का औसत ऊंचाई अगर देखा जाए तो कितना है, तो ये 150 से 300 मीटर तक ये ऊंचा है, ठीक है। और ऊपरी भूमि जो है वो 600 मीटर से 450 मीटर तक ऊंचा है, याद रखेंगे। और सबसे खास बात यह है झारखंड का जो उत्तरी छोटा नागपुर का पठार या हजारीबाग का पठार है, उसमें खास बात क्या है कि झारखंड का सबसे निचली भूमि जो है उत्तरी छोटा नागपुर का भूमि, उसी में पारसनाथ पहाड़ी जो है गिरिडीह में स्थित है और झारखंड का सबसे ऊंचा पहाड़ी है। यहाँ लिख भी दिए, हजारीबाग का निचली जो छोटा नागपुर का पठार के भूमि है उस पर देखा जाए तो झारखंड का सबसे ऊंचा पहाड़ी क्षेत्र पारसनाथ यहाँ पे स्थित है, जिसका तेरह सौ पैंसठ मीटर क्या है इसका ऊंचाई है, तेरह सौ पैंसठ मीटर ऊंचाई है। वो हम पहाड़ी में नीचे देखेंगे, ठीक है। अभी हम लोग पठारी पढ़ रहे हैं तो पठार जानेंगे, इसके बाद पहाड़ में तो लिखा हुआ है डिटेल से है ही, ठीक है। तो कुल मिला के थोड़ा सा खाली यहाँ पे पठारी को समझना हुआ बहुत जरूरी था, ठीक है। तो याद रखेंगे यहाँ पे कि निचली भूमि पर मतलब झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी क्षेत्र स्थित है। इसके बाद आगे देखते हैं राजमहल का पठारी क्षेत्र। राजमहल का पठारी क्षेत्र आपको यहाँ देखने को मिलेगा पूरी तरीका से, साहेबगंज, गोड्डा, दुमका और पाकुड़ के क्षेत्र में देखने को मिलेगा राजमहल पहाड़ी क्षेत्र। और इसी पहाड़ी क्षेत्र का बढ़ा हुआ रूप शिलोंग का पठार है, मेघालय का पठार है, और उसके बीच में जो बांग्लादेश पड़ता है वो मालदा गैप है, ठीक है। नदियों को, नदियों के द्वारा काटे जाने के बाद वो मालदा गैप बन गया है, नहीं तो ये राजमहल तो एकदम जाकर मेघालय में ज्वाइंट था, ठीक है, शिलोंग के पठार में, लेकिन अभी ज्वाइंट नहीं है क्योंकि वहाँ पे काट दिया गया, ठीक है। तो इस तरह से हम आपको बता दिए कुल मिलाकर अच्छा क्वेश्चन। राजमहल का पहाड़ी क्षेत्र, पठारी क्षेत्र याद रखेंगे, लातेहार का पठारी क्षेत्र याद रखेंगे, उत्तरी छोटा नागपुर और दक्षिणी छोटा नागपुर का पठारी क्षेत्र को याद रखेंगे। इधर ये जो पठारी क्षेत्र नहीं है, विंध्यन क्रम जो है मध्य प्रदेश के क्षेत्र में जो विंध्यन क्रम का पार्ट है उसका आया हुआ इधर कुछ कुछ पठारी एरिया देखने को मिलेगा गढ़वा और पलामू के क्षेत्रों में। तो याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ये हो गया आपका क्या, तो पठारी क्षेत्र, ठीक है, पठार हो गया, यहाँ से क्लियर हो गया। यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जमीरा का पठार, गणेशपुर का पठार, नेतरहाट का पठार कहाँ पे है, संप्राय मैदान किसको कहते हैं, रांची के पठार की औसत ऊंचाई कितना है, हजारीबाग पठार की औसत ऊंचाई कितना है, ये इस तरह से क्वेश्चन पूछता है, ध्यान में रखेंगे। अब आगे यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं जो क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेगा, झारखंड के कुछ पहाड़। झारखंड के कुछ पहाड़ जहाँ से सीधे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसको देख लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले कोना से ही चालू करते हैं और एक एक करके देखते हुए चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे गढ़वा में देखेंगे तो गढ़वा में है एक सरवत पहाड़, ठीक है, सरवत पहाड़। सरवत पहाड़ जो है ये गुलगु पथ नामक जगह पर है और झारखंड की दूसरी सबसे ऊंची पहाड़ी क्षेत्र है। सबसे ऊंचा दूसरा पहाड़ कौन है? सरवत पहाड़। और ये कहाँ पर है? तो ये गढ़वा में देखने को मिलेगा। यहीं पर बड़ा पहाड़ है, ठीक है, बंडा पहाड़ यहीं पर है, याद रखेंगे, बंडा पहाड़ यहीं पर है। और यहीं पर सरवत पहाड़, ये याद रखेंगे सरवत पहाड़, क्योंकि ये झारखंड की दूसरी सबसे ऊंची पहाड़ी है। पारसनाथ को तो पूछ पूछ करके एकदम गंधा दिया एग्जाम में, तो वो नहीं पूछेगा आप ज्यादा, ठीक है, तो थोड़ा सा इसको याद कर लीजिएगा। सरवत पहाड़ दूसरी झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी क्षेत्र है, गुलगु पथ नाम के जगह पर है। बंडा पहाड़ इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर एक बार ना मतलब सीआरपीएफ के जवान के साथ मुठभेड़ हुआ था नक्सलियों का, तो कुल मिलाकर सात सीआरपीएफ के जवान यहाँ पे शहीद हो गए थे, तो इस समय से ये चर्चे में आ गया था, तो इसीलिए थोड़ा याद रखिएगा, यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात थोड़ा देर के लिए यहाँ पे करें, गढ़वा क्षेत्र जानते हैं ना, ये तीन तीन स्टेट से सीमा बनाता है, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश और बिहार से सीमा बनाता है। गढ़वा मराठी शब्द है और गढ़वा जो है इसको पहले भवनाथपुर के नाम से जानते हैं। नगर उटारी मंदिर जिसको बंसीधर मंदिर के नाम से जाना जाता है वो यहीं पर है, गढ़वा क्षेत्र में, याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद है चतरा, देखिए ये चतरा है, चतरा में केलुआ पहाड़ी है, क्या? केलुआ पहाड़ी, चतरा में केलुआ पहाड़ी आपको देखने को मिलेगा। इसका सबसे ऊंचा जो चोटी है ना वो आकाश लोचन है। केलुआ पहाड़ी का सबसे ऊंचा चोटी है आकाश लोचन है, और ये आपको हंटरगंज क्षेत्र चतरा में देखने को मिलेगा, याद रखेंगे। पंद्रह सौ पचहत्तर, ठीक है, पंद्रह सौ पचहत्तर फीट ये ऊंचा है और ये हंटरगंज में पड़ता है केलुआ पहाड़ी। जैन, बौद्ध और हिंदू धर्म तीनों की प्रमुख स्थली है कौन? केलुआ पहाड़, और ये इसका सबसे ऊंचा जो चोटी है वो आकाश लोचन कहलाता है, याद रखेंगे। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे कोडरमा, ठीक है, कोडरमा। तो कोडरमा में देखा जाए तो एक है आपका मक्का मारो मेला, मतलब मक्का मारो हिल जो पहाड़ी है, यहीं पर मक्का मारो जो है मतलब मेला भी लगता है। और डुम्बार पहाड़ जो है वो यहीं पर है, डुम्बार पहाड़ भी यहीं पर है, इसको भी ध्यान में रखेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे देखिए हजारीबाग वाला भी याद रखेंगे, कन्हरी पहाड़। कन्हरी पहाड़ कहाँ पे है? हजारीबाग में। कन्हरी पहाड़ हजारीबाग में है। मिले ले कन्हरी हिल आना, एगो सॉन्ग है बहुत बढ़िया गाया है लोग, मिले ले कन्हरी हिल आना। कभी कन्हरी हिल अगर आ गए तो ठीक है, उस जंगलवा में घुस ना जाइएगा, नहीं तो कहीं शेर मिले ला गया ना तो फिर खतरनाक हो जाएगा, हाथी मिले ला गया तो और एक खतरनाक हो जाएगा। तो आना मिले ले लेकिन हाईवे पर रहना, कन्हरी हिल के जंगलवा में न जाना, मिले ले कन्हरी हिल आना, ठीक है। तो कन्हरी हिल आना लेकिन जंगलवा में न जाना, ठीक है। तो ये जो है कन्हरी हिल जो है एक पहाड़ी है। अभी तो एन एच थर्टी थ्री बगल से चल गया है तो दिक्कत नहीं है, नहीं तो पहले बाबू सोना का कितना धोवाई हो जाता था, यहाँ पे बहुत ज़्यादा धोवाई हो जाता था, केकरो बाबुए गायब हो गया तो केकरो सोनवे गायब हो गया, इस तरह का स्थिति बनता था कन्हरी पहाड़ क्षेत्र में। लेकिन अब जो है ना वो पूरी तरीका से पर्यटन स्थल बन गया है। बाबू सोना को बैठने के लिए वहाँ पार्क भी बना दिया गया है, बहुत अच्छा हो गया, आप जाके घूम सकते, किसी तरह का डर भय नहीं है, कोई बाबू सोना का डरने की जरूरत नहीं है, कोई किसी का बाबू किसी का सोना कोई गायब नहीं होगा यहाँ से कन्हरी पहाड़ से, ठीक है। अब देखिए मिले ले कन्हरी हिल आना तो आना, ठीक है, बाकी जाना कि ना जाना अब आप पर डिपेंड करता है। देखिए यहाँ पर है, अब आ जाते हैं गिरिडीह। देखिए गिरिडीह जो क्षेत्र है ना, गिरिडीह क्षेत्र में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे सबसे ऊंचा पहाड़ी क्षेत्र, याद रखेंगे झारखंड का सबसे ऊंचा पहाड़ी क्षेत्र, इसको लाल कलर से कर देते हैं। झारखंड का सबसे मतलब देखा जाए सबसे ऊंचा पहाड़ी क्षेत्र कौन सा है, तो कन्हरी, आपको कन्हरी नहीं, यहाँ पर पारसनाथ पहाड़ी क्षेत्र है, याद रखेंगे पारसनाथ सबसे ऊंचा पहाड़ी क्षेत्र है। और ये जो पारसनाथ देखेंगे यहाँ पे पूरी तरीका से आपको देखने को मिलेगा, ये जो पारसनाथ पहाड़ी, इसकी ऊंचाई कितना है, तेरह सौ पैंसठ है। बहुत ही एग्जाम में पूछता है, सब एग्जाम में ये पूछता है, मतलब मतलब ज्यादातर देखेंगे तो एग्जाम में आपको देखने को मिल जाएगा कि इसकी ऊंचाई कितना है, तो तेरह सौ पैंसठ है, या तो फीट में रहेगा तो मतलब चौवालीस अठहत्तर, चौवालीस अठहत्तर फीट है, चौवालीस अठहत्तर इसका फीट ऊंचाई है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसका ऊंचाई तो ठीक है, लेकिन शिखर क्या है, सम्मेद शिखर बोलते हैं, सम्मेद शिखर सबसे ऊंचा है। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ से संबंधित है, ठीक है, सम्मेद शिखर याद रखना है। भारत का देखा जाए तो इसका ऊंचाई की दृष्टि से स्थान आता है कितना भारत में, तो दो सौ इकहत्तरवां, दो सौ इकहत्तरवां स्थान आता है। भाई साहब बहुत नीचे स्थान है, अरे क्यों नहीं रहेगा। देखिए उत्तर भारत में आप जाइए, जब आप हिमालय पहाड़ के क्षेत्र में जाएंगे ना तो ऊपर से हिमालय से बर्फवा घसकता है ना, और नीचे अगर जब जम नीचे गिरता है वो पारसनाथ पहाड़िया से ऊंच हो जाता है। ऊपर से बर्फवा घसक के नीचे आता है ना जमीन पर हिमालय वाला, तो ये मतलब देखा जाए तो पारसनाथ से ऊंचा हो जाता है, तो इसका ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा रहेगा। झारखंड में सबसे ऊंचा है तो इसका मतलब भारत में इसका वैसा स्थान नहीं है, दो सौ इकहत्तरवां स्थान है भारत में इसका, तो ये सोच सकते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं है लेकिन हमारे लिए काफ़ी है, क्योंकि हम पठारी क्षेत्र में रहते हैं तो हम लोग के लिए ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ये वाला, ये जो यहाँ पर हम घेरा लगा रहे हैं, ठीक है, ये जो क्षेत्र है देवघर, देवघर क्षेत्र में देखने को मिलेगा त्रिकुट पहाड़ी, त्रिकुट पहाड़ी, ठीक है, त्रिकुट पहाड़ी रॉकवे दुर्घटना वाला बहुत दर्दनाक दुर्घटना हुआ था यहाँ पे। देखा जाए तो रॉकवे से लोग आते जाता है और घूमता है तो पता चला कि टंगा गया था लोग, तीन चार गो मर भी गया। तो ये त्रिकुट पहाड़ी क्षेत्र कहाँ पर है, तो देवघर में देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद ये है देखिए यहाँ पे गोड्डा, गोड्डा सबसे ग्रामीण क्षेत्र है, ठीक है, याद रखेंगे। माँ योगिनी देवी का मंदिर से संबंधित है, शक्तिपीठ है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए यहाँ पर है बाराकोपा पहाड़ी, ठीक है, बाराकोपा पहाड़ी माँ योगिनी का मंदिर है बाराकोपा पहाड़ी में, शक्तिपीठ है, लाल कलर का कपड़ा वस्त्र माता को चढ़ाया चढ़ाया यहाँ जाता है, तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, गोड्डा, ठीक है, गोड्डा। अब यहाँ पर देखते हैं इसके बगल में साहेबगंज, साहेबगंज में सिंगरस्सी पहाड़ है। कौन सा पहाड़? सिंहरस्सी, ठीक है, सिंगरस्सी, सिंगरस्सी पहाड़ कहाँ पे है? तो ये मिलेगा आपको साहेबगंज में। सिंगरस्सी पहाड़ कहाँ पे है? साहेबगंज में। सिंगरस्सी पहाड़ कहाँ पे है? साहेबगंज में। सिंगरस्सी पहाड़ कहाँ पे है? साहेबगंज में है। भारत का दूसरा मल्टी मॉडल टर्मिनल साहेबगंज। दूसरा क्यों बोले? क्योंकि वाराणसी में पहला बना है, ठीक है, मात्र गंगा नदी वहीं से होकर के गुजरती है, साहेबगंज से के क्षेत्र से होकर गुजरती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट धनबाद का, ठीक है। तो धनबाद में एक डांगी पहाड़ है, ठीक है, कौन सा पहाड़ है? एक डांगी पहाड़ है। धनबाद में कौन सा पहाड़ है? डांगी पहाड़ है। और एक हरी पहाड़ी है, हरी पहाड़ी के बगल में ही तोपचाची वन जीव अभ्यारण्य है, और हरी पहाड़ी के चारों तरफ में झील है, जहां पर धनबाद वाला लोग जो है अपना बाबू सोना के साथ घूमते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके बाद देखते हैं रांची। रांची का जो क्षेत्र है ना भाई साहब, इसको देखते हैं रांची को। देखिए रांची जो है ये सेंटर में यहाँ पर देखने को मिलेगा रामकुली पहाड़। ये क्वेश्चन पूछता है, रामकुली पहाड़ कहाँ पे है? तो ये रांची के क्षेत्र में रामकुली पहाड़ देखने को मिलेगा। एक पहाड़ी मंदिर भी है, तो वो तो पहाड़ी मंदिर सब लोग जानता है, उसको कुछ अलग से बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन रामकुली पहाड़ जानना बहुत जरूरी था, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आते हैं नीचे, और बहुत इंपॉर्टेंट है डुम्बारी पहाड़, तो सब लोग जानते हैं किसका क्षेत्र है आप लोग बताइएगा, और कहाँ पर है डुम्बारी पहाड़, कहाँ पे है आप लोग बताइएगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। अब डुम्बारी पहाड़ नहीं जानेंगे तो फिर हम यही समझेंगे कि आप क्यों पढ़ रहे हैं भाई, हमको समझ में नहीं आ रहा। डुम्बारी पहाड़ से बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति का जुड़ाव रहा है झारखंड में, तो ये तो जरूर जानना चाहिए सबको, ठीक है। देखिए थोड़ा सा अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगता है आप लोग का, वैसे प्यार अच्छा देखने को मिल रहा है इसीलिए पर डे क्लास ले आ पा रहे हैं। आगे देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पे सिमडेगा, सिमडेगा में भैरव बाबा पहाड़ी क्षेत्र, भैरव बाबा पहाड़ी क्षेत्र देखने को मिलेगा सिमडेगा, भैरव बाबा पहाड़ी क्षेत्र सिमडेगा देखने को मिलेगा। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट रहता है यहाँ पे पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम का क्षेत्र। पश्चिमी सिंहभूम में यहाँ पर एक है कोटवार पहाड़ी, कोटवार पहाड़ी, कोटवार पहाड़ी, ठीक है, ये पश्चिमी सिंहभूम में है। लापसा बुरु, ठीक है, लापसा बुरु, ठीक है, लापसा बुरु क्षेत्र भी कहाँ पे है? तो ये आपको देखने को मिलेगा पश्चिमी सिंहभूम में। और पोरहाट की पहाड़ी क्षेत्र पोरहाट का पहाड़ जो है वो भी देखने को मिलेगा कहाँ पे, तो ये पश्चिमी सिंहभूम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखेंगे। इसके बाद आगे देखते हैं, एक इंपॉर्टेंट रहेगा पूर्वी सिंहभूम। पूर्वी सिंहभूम में एक है सिंधेश्वर पहाड़ी क्षेत्र, सिंधेश्वर पहाड़ी पूर्वी सिंहभूम, सिंधेश्वर पहाड़ी पूर्वी सिंहभूम, तो याद रखेंगे सिंधेश्वर पहाड़ी पूर्वी सिंहभूम। पश्चिमी सिंहभूम में कोटवार क्षेत्र और पहाड़ी क्षेत्र, उसके बाद लापसा बुरु और पोरहाट क्षेत्र, भैरव बाबा जो है वो सिमडेगा में देखने को मिलेगा, ठीक है। ये इस तरह से जितना भी ये इंपॉर्टेंट है ना, जहाँ से एक पहाड़ी क्षेत्र से क्वेश्चन बनता है वो सब यहाँ पे रखने का प्रयास किए। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं जहाँ से पक्का क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ से एक न एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो इसको देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले इंपॉर्टेंट है छोटा नागपुर का पठारी जो भाग है वो प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है, तो प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा पूरा झारखंड है, ठीक है। प्रायद्वीपीय पठार से ही बना हुआ है झारखंड, याद रखेंगे। गोंडवाना लैंड का ही पूरा तरीका से भाग है, इसीलिए यहाँ पर पूरी तरीका से भर भर के खनिज देखने को मिलता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार का जो संरचना है वो लावा के चट्टानों से बना हुआ है, तो याद रखेंगे लावा के चट्टानों से बना हुआ है। जब पृथ्वी तप्त मैग्मा के रूप में थी, जब वो बाहर निकला तो लावा बना, तो वो लावा जो है वही जमा, तो उसी चट्टान से बना हुआ है छोटा नागपुर की संरचना, इसको याद रखेंगे। इसके बाद इंपॉर्टेंट है छोटा नागपुर का जो पठार है वो कुल भूभाग देखा जाए तो कितना है, तो यहाँ पर देखने को मिलेगा सैंतालीस पॉइंट एट परसेंट, सैंतालीस पॉइंट एट परसेंट भूभाग है छोटा नागपुर के पठार का कुल राज्य का भूभाग का, ठीक है। तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद इंपॉर्टेंट रहेगा छोटा नागपुर का जो वर्तमान धरातल का निर्माण है वो ग्रेनाइट और नीस से हुआ है। याद रखेंगे छोटा नागपुर का जो वर्तमान धरातल है उसका निर्माण ग्रेनाइट और नीस से हुआ है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं ये छोटा नागपुर का पठार जो है वो खनिजों का गोदाम घर कहा जाता है, खनिजों का गोदाम घर कहा जाता है। इसे रूर प्रदेश भी कहा जाता है क्योंकि रूर नाम का जगह जर्मनी में है। इसी तरह से जैसा झारखंड में बहुत ज़्यादा खनिज पाया जाता है उसी तरह से जर्मनी वाला जगह में भी पाया जाता है, तो इसको रूर प्रदेश की संज्ञा दिया जाता है। गोदाम घर कहा जाता है खनिजों का, ये कहा जाता है, ठीक है। रत्न गर्भा कहा जाता है। भले यहाँ गरीबी, भुखमरी और उसके बाद बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जानिए तो धन धान्य से पूरी तरीका से ये धरती भरी हुई है। ये हमारा दुर्भाग्य भले है कि हम लोग इसका सदुपयोग नहीं कर पाए या तो हम इसका लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, लेकिन इसमें बहुत सारा चीज़ है जो हमारे को मतलब चाहिए था वो बहुत भरा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह का स्थिति है। लेकिन क्या है कि सरकार इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, सरकार चाहेगी तो यहाँ के लोगों को बहुत कुछ दे सकती है, ये पूरी तरीका से उसके ऊपर में निर्भर करता है।
तो देखिए यहाँ पर आगे देखते हैं जो इंपॉर्टेंट रहेगा, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। राज्य में सर्वाधिक पाए जाने वाला सेल समूह जो है आर्कियन सेल समूह है। राज्य में सर्वाधिक पाए जाने वाला सेल कौन सा है? आर्कियन सेल। 90% जो है ना, मतलब आर्कियन सेल से बना हुआ है झारखंड। 90% आर्कियन सेल से बना हुआ है। मतलब कि सिंपल सा बात है, जब पृथ्वी जो तप्त लावा मैग्मा का भाग था, तो जब ठंडा हुआ तो सबसे पहले आर्कियन क्रम का चट्टान बना, तो उसी का बना हुआ झारखंड है। तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए थोड़ा सा गलत हो गया, इसको देख लीजिए। यहाँ पर ये लिखा हुआ है, एक्चुअली में यहाँ थोड़ा गलत लिखा गया है। यहाँ लिखाना चाहिए था कि रांची के पठार एवं सिंहभूम का पठार, ठीक है, रांची का पठार एवं सिंहभूम के पठार के मध्य पहाड़ी स्थित है, ठीक है, मध्य पहाड़ी स्थित है। तो थोड़ा सा ये गड़बड़ लिखा गया है, इसको थोड़ा सा सुधार लीजिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे राजमहल का ट्रैप जो है, राजमहल का ट्रैप राज्य के उत्तरी पूर्वी भाग में स्थित है। अगर देखा जाए तो इस तरह से झारखंड है, इस तरह से अगर झारखंड है, देखिए यहाँ पर देख लेते हैं ना मैप में, जैसे देखिए ये जो पार्ट है ना, इधर इधर जो दिख रहा है ये वाला जो पार्ट, ये कहाँ पर है? तो उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। तो वही बोल रहा है यहाँ पे कि झारखंड का जो राजमहल का ट्रैप है वो कहाँ पे, उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। तो है उत्तर पूर्वी भाग में है। अगर झारखंड इस तरह का अगर कंडीशन में है तो ये उत्तर पूर्वी भाग में है, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, थोड़ा इसको अपने स्तर से एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। इसके बाद आगे देखते हैं यहाँ पे रांची और हजारीबाग के पठार एक दूसरे को दामोदर नदी अलग करती है, तो याद रखेंगे, इसके बारे में हम डिटेल ऊपर में समझा दिए हैं, ठीक है। इसके बाद ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे झारखंड की सबसे नवीनतम भौगोलिक संरचना कौन सा है? तो राजमहल का पठार है, याद रखेंगे, राजमहल का ट्रैप क्षेत्र है, ये इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद आगे देखते हैं राजमहल का ट्रैप का निर्माण जो है बेसाल्ट चट्टानों के टूटने फूटने से हुआ है। तो बेसाल्ट चट्टानों से काली मिट्टी का निर्माण होता है और ये काली मिट्टी का क्षेत्र आपको राजमहल में देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे लोहरदगा की पहाड़ी स्थित जो है वो रांची के पश्चिमी भाग में स्थित है। रांची के पश्चिमी भाग में कौन सा है? लोहरदगा है। और पाट क्षेत्र जो है वो रांची के उत्तर पश्चिम में है, ठीक है। ये उत्तर हो गया और ये पश्चिम हो गया, तो उत्तर पश्चिम में है, यहाँ पे रांची है, तो उत्तर पश्चिम में पाट क्षेत्र है, याद रखेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर किसी को 24 जिला 24 करंट अफेयर का पीडीएफ चाहिए तो इस नंबर पर WhatsApp करके और डिटेल जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ खरीदने के लिए इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिएगा nine seven nine eight seven seven one three seven five. अगर किसी भी तरह का ये पीडीएफ लेना हो, करंट अफेयर चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर पीडीएफ, या तो फिर आप नहीं वीडियो देखेंगे तो नीचे देख लीजिएगा, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम में, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा वो, एकदम पक्का वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक्स का पूरा सुपड़ा साफ किया गया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बहुत लोग बोलते हैं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगा, तो पीडीएफ हम बता देते हैं सिंपल सा, पीडीएफ आपको टेलीग्राम में नीचे जो लिंक है वहाँ देखने को मिलेगा, सबसे ऊपर में डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसी पर ज्वाइन कर लीजिएगा। विकास सिंगल ऑफिशियल करके टेलीग्राम का एक ग्रुप है, मतलब उसी में ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ टेस्ट भी चलता है, ठीक है, टेस्ट भी जाकर मार सकते हैं। तो इस तरह से जो भी वीडियो देख रहे हैं भाई साहब, आप लोग एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आप लोग का मोटिवेशन जो है ना उसी के थ्रू हम तक पहुंचता है। इसके बाद ज़रूरतमंद लोगों तक थोड़ा शेयर भी कर दीजिए। कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो बार बार यहाँ पे पूछा जाता है, चाहे आप जेपीएससी दे, jssc का एग्जाम दे, चाहे झारखंड का कोई भी एग्जाम देंगे तो पक्का यहाँ से देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ी बात है यहाँ पर कि वन लाइनर फॉर्मेट में यहाँ पे क्वेश्चन लिए हैं और उसके बाद उसको मैप के थ्रू हम बताने का प्रयास किए हैं, बिल्कुल मानचित्र के थ्रू बताने का प्रयास किए हैं, जिससे कि आप लोग को जिला की स्थिति अवस्थिति भी पता चल जाए और कुछ एडिशनल फैक्ट भी बताएंगे तो लिखते भी चलिएगा। ये सब जितना भी क्वेश्चन है वो कहीं ना कहीं पूछा गया है और पूछे जाने की संभावना बनता है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आप लोग का जैसा प्यार अब देखने को मिल रहा है तो हमको लग रहा है कि थोड़ा एनर्जी बढ़ रहा है, ठीक है। जैसा आप लोग फीडबैक आप दे रहे हैं तो हमको लगता है कि अब पढ़ाना चाहिए और बहुत मन से पढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग साथ दीजिएगा और इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखिएगा। इसके पहले भी इस तरह का एक क्लास दिए हैं जो बहुत अच्छा प्यार दिए आप लोग, ठीक है, इसके लिए थैंक यू। और आगे भी हम चाहेंगे कि आप लोग इसी तरह से बने रहिए साथ में और एक हौसला और ऊर्जा हमको देने का काम कीजिए और इसी तरह से कंटेंट आप लोग तक लाते रहेंगे। कोशिश मेरा है कि बिल्कुल मैप के थ्रू बताएं जिससे कि सब कुछ आपको याद हो जाए, ठीक है। और आप भी कोशिश कीजिए कि एक मैप बना लीजिएगा और इसी तरह से जहां हम लिखे हैं उन चीज़ों को लिखिएगा, एडिशनल फैक्ट बताएंगे उसको भी नोट डाउन करते चलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन और उसका फिर एक्सप्लेनेशन देखेंगे। इसी तरह सब क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन का मतलब होता है पूरा टॉपिक कंप्लीट, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। हिजला मेला दुमका में मयूराक्षी नदी के तट पर लगता है। हिजला मेला दुमका में मयूराक्षी नदी के तट पर लगता है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। ये मेला जो है सबसे पहले कब लगा था, तो अठारह नब्बे ईस्वी में लगा था। और हिजलोमाइट मतलब एक खनिज पाया जाता है और उसी के नाम पर इसका हिजला मेला नाम पड़ा है। और हिजला पहाड़ी भी है, इस क्षेत्र में ही मेला लगता है और ये दुमका क्षेत्र में देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे मेला का बात आया तो कुछ और मेला को देख लेते हैं जो ज़्यादातर यहाँ पे पूछा जाता है, ठीक है। तो कुछ महत्वपूर्ण मेला देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले यहाँ देखते हैं जतराही मेला। देखिए ये जो है जतराही मेला, जतराही मेला जो है चतरा क्षेत्र में लगता है, याद रखिएगा जतराही मेला चतरा में लगता है। चतरा जो है झारखंड का देखा जाए तो उत्तरी छोटा नागपुर का प्रवेश द्वार कहा जाता है। और यहीं पर जो है नादिर अली और एक जयमंगल पांडे को मेजर इंग्लिश जो है वो फांसी की सजा दिया था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सबसे पहले शहीद होने वाले व्यक्ति कौन थे? तो जयमंगल पांडे और नादिर अली। और ये कहाँ शहीद हुए थे? तो याद रखेंगे चतरा में पंसीहारी तालाब के समीप आम के पेड़ पर लटकाकर फांसी दिया गया था। तो याद रखेंगे यहाँ पर कौन सा मेला लगता है? जतराही मेला। और अभी मकर संक्रांति जो चालू हुआ है वहाँ पर एक बलबल मेला भी लगता है, द्वारी गर्म जल कुंड है वहीं पर लगता है, ठीक है, याद रखेंगे इसको। देखिए यहाँ पर है कोडरमा, ठीक है, तो कोडरमा के क्षेत्र में देखेंगे तो एक लगता है मंका मारो मेला, ठीक है, मंका मारो मेला, मंका मारो पहाड़ भी है उसी के समीप ये लगता है, याद रखेंगे। डिजिटल जिला का अवार्ड जो है वो कोडरमा को मिला है, ये भी याद रखेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कौन सा मेला, तो गणतंत्र मेला, ठीक है, गणतंत्र मेला गोड्डा में लगता है, गणतंत्र मेला गोड्डा में लगता है। सबसे ग्रामीण एरिया गोड्डा में है, याद रखिएगा। अडानी कंपनी जो अपना प्लांट लगाई है यही लगाई है जो विद्युत का उत्पादन करेगी, और इसका जो विद्युत जो है वो कहाँ बेचा जाएगा, तो बांग्लादेश को बेचा जाएगा, तो गोड्डा में ही लगा है, याद रखिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। बाराकोपा यहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र में माँ योगिनी का मंदिर है, शक्तिपीठ के रूप में जाना जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे बिंदु धाम मेला, देखिए बिंदु धाम मेला जो है वो साहेबगंज में लगता है, बिंदु धाम मेला जो है वो साहेबगंज में लगता है। साहेबगंज में मतलब गंगा नदी मात्र झारखंड से होकर गुजरती है, सबसे कम गंगा नदी प्रवाहित होती है झारखंड में ही, साहेबगंज से, ठीक है। मल्टी मॉडल टर्मिनल जो है देश का दूसरा कहाँ बना है, तो साहेबगंज में बना है। साहेबगंज के क्षेत्र में राजमहल का पहाड़ी है और यहाँ पे सूर्या पहाड़िया, माल पहाड़िया जनजाति रहती है। संथाली लोग पूरा तरीका से इस सबको मार के ठूस ठास के ऊपर पहाड़ी क्षेत्र में भेज दिया, बेचारा ऊपरे रहता है, और पूरा संथाली लोग पूरा संथाल परगना में कब्जा कर लिया है। तो इस तरह का यहाँ पे स्थिति है, थोड़ा याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे उप राजधानी दुमका, ठीक है, उप राजधानी दुमका, देखिए यहाँ पे हिजला मेला लगता है, इसके बारे में तो क्वेश्चन ही था। 1890 ईस्वी में पहली बार ये लगा था, इसको ध्यान में रखेंगे। कौन सा गवर्नर था उस समय जो लगाया था, आप लोग बताइएगा, ठीक है। हिजलो पहाड़ी के समीप ये लगता है, हिजलोमाइट खनिज उस क्षेत्र में पाया जाता है, मयूराक्षी नदी के तट पर लगता है दुमका में, तो याद रखना है यहाँ से।
इसके बाद बोकारो में, बोकारो वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बोकारो में हथीमा पत्थर मेला लगता है। कौन सा मेला लगता है? हथीमा पत्थर मेला लगता है, मकर संक्रांति में ही लगता है। देखिए इसके पीछे कहानी है ना कि एक जोड़ा शादी करने के लिए जा रहा होता है और बीच में एक नदी पड़ता है। पुराना परंपरा के अनुसार बोला जाता है कि नदी में कोई भी शुभ काम करने जा रहे होते हैं तो बलि देना होता है और उसके बाद नदी को पार करना होता है। तो क्या होता है, एक शादी करने के लिए जा रहा होता है बारात लेकर, वो नदिया में बलिए नहीं देता है, ठीक है। तो नदिया जो है वो तो मतलब पहले जाने देती है, तो लोग मतलब रोकती है, लेकिन बोला जाता है कि नदी से ये सब कहता है कि उधर से बढ़िया से दुल्हन को लेकर के आएंगे और सब सुखल मंगल अगर आएंगे तो उस तरह से स्थिति रहेगा, तो हम फिर आते समय बलि दे देंगे, अभी जाने दो। तो नदिया जाने दी। पता चला कि उधर से दुल्हन लेकर के बड़ी एकदम प्यारी दुल्हन जो चौपोते हुए थी, पूरा पेंट पुट्टी प्लास्टर व्लास्टर लगाए हुई थी, तो एकदम बहुत बढ़िया दुल्हन मिली। तो वो सब एकदम पूरा गान बजान नाच उच करते हुए आ गया और उसके बाद नदिया भी पार करने लगा, भूल गया कि बलि देना है। तो नदिया जो है श्राप दी और सब श्राप दी तो दुल्हन, दुल्हन का डोली, दूल्हा, बाराती सब उसी तरह जम गया। हालांकि ये जो जम गया तो बोला जाता है कि सब सिल बन गया, पत्थर बन गया। हालांकि बाद में उसका संरक्षण नहीं हुआ तो बोकारो लेन जैसे दूल्हा जो है वो मतलब उस तरह से अंदर में था तो तो ठीक था, लेकिन जो दूल्हा का और दुल्हन का जो डोली टांग रहा था तो वो जो बड़ा सा एगो डंडा था उसको बोकारो वाले ने घर में ले करके बकरी बांधने के लिए खुट्टा बना दिया, ठीक है। उसके बाद जो जैसे कि दुल्हन का चाहे दूल्हा का हाथ है तो उसको काट करके लेके जाके घरवा में लोढ़ा पाटी बना दिया, मसाला पीसने वाला, ठीक है। तो इसी तरह से जो जैसा अच्छा लगा, ठीक है। उसके बाद जैसे कि कुछ बैल, जैसे घोड़ा है, चाहे वो कुछ बैल बकरी जो चीज़ था जो जमा था, ओकरे के पैर हाथ काट करके क्रिकेट खेलने वाला स्टंप बना दिया बोकारो ने। तो कुल मिला के इस तरह का स्थिति रहा। लेकिन इस तरह का परंपरागत कहानी है तो वहीं पर ये मेला लगता है, हथीमा पत्थर मेला, ठीक है। एक गाना है कि हथीमा पत्थर मेला चले गए छोड़ी हथीमा पत्थर मेला, ठीक है। तो इस तरह का कोई गाना है, शायद सुने हैं हम लेकिन याद नहीं है हमको, लेकिन इस तरह का गाना है, ठीक है। तो बोकारो में हथीमा पत्थर मेला एक लगता है, याद रखेंगे, मकर संक्रांति में ही लगता है। इसके बाद रांची का इंपॉर्टेंट है। रांची में तो मेला ही मेला लगता है भाई साहब, मेला ही मेला लगता है। क्या यहाँ पे जानते हैं, केवल मेला ही मेला लगता है, बहुत ज़्यादा मेला लगता है। देखिए एक है यहाँ पे मुंडमा मेला। कौन सा मेला? मुंडमा मेला, मुंड में लगता है, मुंडमा मेला, ठीक है। तो ये याद रखेंगे मुंडमा मेला। देवोत्थान मेला, ठीक है, देवोत्थान मेला यहाँ पर लगता है, याद रखेंगे। रानी चुंबा मेला, रानी चुंबा मेला, रानी चुंबा मेला कहाँ लगता है? रांची में लगता है।
रानी चुम्बा मेला कहाँ लगता है? रांची में लगता है। नौमी डोल मेला, नौमी डोल मेला, ठीक है। बाबू सेना डोला मेला, नहीं बाबू सेना डोला मेला नहीं है, नौमी डोल मेला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक है टूसू मेला। टूसू मेला भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कहानी पर आधारित है। जैसे यहाँ का एक मतलब बोला जाता है किसान की बेटी थी टूसू, तो बोला जाता है कि अंग्रेज लोग बहुत ज़्यादा कर लगा दिया था, तो वो कहने के लिए गई थी राजा से कि इतना ज़्यादा कर नहीं लेना चाहिए, आप थोड़ा कम कर दीजिए। तो वो राजा जो था ना, वो थोड़ा सा बोला अलग टाइप का इंसान था, बोला तो तुम शादी कर लो तब हम जो है कर कम कर देंगे। तो ये मतलब अब लड़की है, ज़बरदस्ती नहीं करना चाहिए। अगर कोई तुम आपसे नहीं प्यार करे तो ज़बरदस्ती मत कीजिए, ठीक है, उसको छोड़ दीजिए। अब जहाँ उसको अच्छा लगेगा वहीं करेगी ना। आप उसके साथ भले दस साल से हैं, लेकिन पता चलता है कि अगर उसको कोई और पसंद आ गया, आज के समय में सोशल मीडिया पर कोई भी रोज़ एगो बदलते रहता है, ठीक है, तो उस तरह का स्थिति में तो भाई कुल मिला के टूसू जो थी उस समय परंपरागत लड़की थी, मतलब बोला जाता है कि उस समय ट्विटर वुटर थोड़ी था, तो उस समय देखा जाए तो नहीं राजा को पसंद की, तो वो मरना पसंद की, लेकिन उसके साथ मतलब एक प्रकार से शारीरिक संबंध या शादी करना पसंद नहीं की। तो बोला जाता है कि नदी में कूद करके और अपनी जान दे दी थी। तो ये स्थिति बना था, तो इसीलिए लाल कलर का फ्रेम में कुछ नदी में बहाया जाता है। टूसू मेला ये उसी से संबंधित है। बोला जाता है सूर्य देवता को समर्पित ये मेला है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। रथ यात्रा मेला, रथ यात्रा मेला ये जगन्नाथ मतलब मेला के तर्ज पर लगता है और ये रथ यात्रा मेला रांची में लगता है। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, यहाँ से भी सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा। एक, एक है यहाँ पे चाईबासा में, चाईबासा में तुर्की मेला, चाईबासा में तुर्की मेला, चाईबासा में तुर्की मेला, चाईबासा में तुर्की मेला, चाईबासा में तुर्की मेला। एकदम इसी तरह से ना पागलपंथ हो जाइए। लोग आपको पागल जब करने लगे ना तब समझिए कि आप जो है सक्सेस कर रहे हैं, ठीक है, आप सक्सेस कर रहे हैं जब आपको लोग पागल कहेगा। ये नहीं खाली एक खाने और मतलब सोने से कुछ नहीं होगा भाई, आज के समय में रात दिन मेहनत करना होगा, ठीक है। पढ़िए गर्दा उड़ा करके, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दिया कीजिएगा, जिससे हमको भी थोड़ा ऊर्जा मिले, ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे सिमडेगा, सिमडेगा में एक है गांधी मेला, ठीक है, रामरेखा मेला, रामरेखा मेला, रामरेखा धाम है यहाँ पे, तो रामरेखा धाम जो है उसी जगह पर लगता है रामरेखा मेला, तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ देखते हैं आगे गुमला, ठीक है, ये गुमला में देखेंगे ना भाई साहब, ये गुमला में लगता है उर्स मेला, गुमला में लगता है उर्स मेला, गुमला में लगता है उर्स मेला। लड़की जब आपको गुलाम बना ली प्यार में तो एकदम मतलब उड़ उग गए लाइफ में, जो कहती है सब सुनते हैं, जो कहती है सब सुनते हैं, उग गए। तो गुमला में गुलाम बना ली लड़की तो उग गए, ठीक है। तो उर्स मेला कहाँ लगता है? गुमला में लगता है, ठीक है।
उसके बाद लातेहार, लातेहार में लगता है चपरी मेला, लातेहार में लगता है चपरी मेला, लातेहार में लगता है चपरी मेला, याद रखिएगा लातेहार में लगता है चपरी मेला। और हजारीबाग में हम यहाँ पे नहीं लिखे हैं, ठीक है, हजारीबाग, ठीक है, हजारीबाग में एक लगता है यहाँ पे नरसिंह धाम मेला, ठीक है, नरसिंह, नरसिंह धाम, ठीक है, धाम, नरसिंह धाम मेला। और ये नरसिंह धाम मेला जो है ना, ये एकमात्र झारखंड का शहरी मेला है, मतलब एक मात्र, ठीक है, एकमात्र शहरी मेला, शहरी मेला। तो एकमात्र शहरी मेला कौन सा है? तो याद रखेंगे यही एकमात्र शहरी मेला है, ठीक है, कौन? तो नरसिंह धाम मेला। यहाँ पर खाली रेड कलर का कतारी मिलता है, अगर आप सोच समझ करके अगर उसको नहीं खा रहे हैं तो पता चलेगा केतरिया के साथ साथ में आपका दांत मुंह सब निकल जाएगा बाहर, इस तरह का कतारी यहाँ पर मिलता है, ठीक है। एक रहता है बहुत सॉफ्ट रहता है, वो वाला नहीं मिलता है यहाँ पर, जल्दी मिलेगा ललका ललका, मतलब केतारी मतलब समझ रहे गन्ना, वो ललका ललका मिलता, बड़ा खतरनाक रहता है, बड़ी सोच करके मतलब तोड़ना पड़ता है दांत से, नहीं तो पता चलेगा कि कतरिया टूटे चाहे नहीं टूटे, दतवा जरूर टूट जाएगा, इस तरह का यहाँ पर स्थिति है। तो ये नरसिंह धाम मेला लगता है, कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगता है, जा सकते हैं, हम एक दो बार गए हैं यहाँ पे, ठीक है, आप लोग भी घूम सकते हैं। नरसिंह धाम मेला कहाँ पे? तो हजारीबाग में देखने को मिलता है। सूर्य कुंड मेला भी लगता है यहाँ पे, सूर्य कुंड मेला जो लगता है हजारीबाग में, और ये जो मकर संक्रांति के समय लगता है, याद रखेंगे। तो इस तरह का जितना भी हम मेला है वो एक साथ में हम करवा दिए, एक क्वेश्चन लिए और जो उसके बाद बचा सब यहाँ पर एक साथ करवाने का काम किए। तो ये सब जो कॉन्सेप्ट है कैसा लग रहा है, ये तरीका सही है नहीं है, जरूर आप लोग लाइक करके बताइएगा। जब कमेंट कब भी कीजिएगा तो चलेगा, लेकिन लाइक होना चाहिए। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड का बटनमा लाल का बटनमा दबा कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग अगर कर लेते हैं तो हमको बड़ी एनर्जी मिलता है। आज देखें थोड़ा सा इसके पहले वाला जो वीडियो दिए हैं इसी तरीका से, आप नहीं देखे होंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिएगा, और इसके पहले दिया हुआ कल का है तो आप तो देख ही सकते हैं, तुरंत मिल जाएगा नीचे। तो बहुत आ, मतलब प्यार मिला आप लोग को, अच्छा सपोर्ट लगा मिला, तो हमके चलो बनाना चाहिए, एनर्जी थोड़ा सा बढ़ा, ठीक है। तो इस तरह से बढ़ाते रहिए, प्यार देते रहिए, क्योंकि भाई अकेले हैं और मतलब कोई अभी साथ नहीं है, अगर आप लोग साथ हैं तो कोई गम भी नहीं है, ठीक है। देखिए आगे देखते हैं, यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट रहता है इसको देख लेते हैं। जैसे झारखंड का एकमात्र नेशनल पार्क जो है वो यहाँ पे है बेतला नेशनल पार्क। तो झारखंड का एकमात्र नेशनल पार्क कौन सा है? बेतला नेशनल पार्क है, याद रखिएगा। इसका स्थापना जो है उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। बेतला नेशनल पार्क की स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। क्षेत्रफल अगर बोला जाए तो इसका कितना है, तो 231 वर्ग किलोमीटर है, 231 वर्ग किलोमीटर है। और जिला अगर देखा जाए तो इसका लातेहार है, जिला लातेहार है, याद रखेंगे। विशेषता इंपॉर्टेंट है, देखेंगे तो यहाँ पे यह राज्य का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है। मतलब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या रहेगा कि विश्व का पहली बार जो देखा जाए शेरों की गणना ये 1932 ईस्वी में हुआ था। शेरों का गणना कब हुआ था? तो 1932 ईस्वी में हुआ था। याद रखिएगा शेरों का ही गणना बोले हैं, कोई को बाघों का गणना यहाँ लिखेंगे, रियल में शेरों का ही गणना हुआ था उस समय 1932 में। कहीं कहीं आपको बाघों का गणना भी लिखा हुआ मिल जाएगा, लेकिन रियल में ज़्यादातर अच्छा ऑथेंटिक बुक में देखेंगे तो आपको शेरों का गणना देखने को मिलेगा और ये पूछा भी है, ठीक है। तो थोड़ा इसको देख लीजिएगा अपने स्तर से भी, कहीं कहीं बाघों का गणना, कहीं कहीं शेरों का गणना भी लिखा रहेगा। तो यहाँ पर बेतला नेशनल पार्क जो लातेहार में है, ठीक है, लातेहार, तो लातेहार में इसके बारे में हम डिटेल से जान लिए। अब इससे संबंधित कुछ और वन्यजीव अभ्यारण्य है, जैसे यहाँ पे झारखंड में देखेंगे तो ग्यारह वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो कुछ वन्यजीव अभ्यारण्य को देख लेते हैं, उसका स्थापना देख लेते हैं, यहाँ से भी सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं, एक पहला आ जाता है पलामू, ठीक है, पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य। देखिए पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य का अगर देखा जाए तो इसका स्थापना कब हुआ था इसको देख लेते हैं। तो पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य का स्थापना हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में। पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य का स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था। क्षेत्रफल सात सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर है। अगर सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य देखा जाए तो यही है, और राष्ट्रीय स्तर का मान्यता प्राप्त वन्यजीव अभ्यारण्य है वो पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य ही है, याद रखिएगा ये भी, ठीक है। और ये जो है देखा जाए अभ्यारण्य तो पलामू में ही है, याद रखेंगे। पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य पलामू में है, उन्नीस सौ छिहत्तर में बना था, राष्ट्रीय स्तर का मान्यता प्राप्त वन्यजीव अभ्यारण्य है। एक्स्ट्रा फैक्ट बताते हैं वो भी लिखते चलिएगा। और ये जो है मतलब देखा जाए तो सात सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर में पूरी तरीका से फैला हुआ है पलामू, ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पे पलामू में एक डैम है, उत्तरी कोयल परियोजना यहाँ पे बन रही है उत्तरी कोयल नदी पर, जिसको कुटकू डैम प्रोजेक्ट कहते हैं, मंडल डैम प्रोजेक्ट कहते हैं, उसी को मेदिनी राय बांध भी कहते हैं। और ये जो है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में प्रारंभ हुआ था, ठीक है, इंदिरा गांधी के समय से प्रारंभ हुआ था, लेकिन बाद में उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में कुटकू डैम मंडल डैम प्रोजेक्ट जिसको मेदिनी राय बांध कहते हैं उसको रोक दिया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में बिहार पर्यावरण विभाग के द्वारा। बोला गया था कि ऊपरे में देखेंगे ना, ये उपराहा में तो इधर कैमूर और रोहतास वाला एरिया में जंगल है, निचवा में इधर लातेहार पलामू भी जंगल है, ये वाला अगर बांधवा बना देते हैं तो पता चलेगा कि पूरा तरीका से दिक्कत हो जाएगा, ये पूरा पर्यावरण प्रभावित हो जाएगा। तो उन्नीस सौ तिरानवे में पर्यावरण विभाग बंद कर दिया था। बाद में उन्नीस सौ देखा जाए बाद में दो हज़ार उन्नीस ईस्वी में नरेंद्र मोदी जो है वो इसको बहुत अच्छा खासा रकम दे करके और इसको फिर से चालू करवा दिए हैं। चौबीस मेगावाट विद्युत का उत्पादन करेगा और बोला जाता है तो नब्बे परसेंट लाभ बिहार को मिलेगा, दस परसेंट लाभ झारखंड को मिलेगा, डूबेगा झारखंड, बिहार को लाभ मिलेगा, ठीक है।
तो इस तरह का स्थिति है। ये सब उत्तरी कोयल परियोजना से संबंधित था और उत्तरी कोयल नदी पर ही स्थित है। याद रखेंगे उत्तरी कोयल नदी जो है सोन नदी की सहायक नदी है। सोन नदी की सहायक नदी कौन सी है? उत्तरी कोयल नदी है। याद रखेंगे, यहाँ से सीधा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे मूर्तिया गांव है और मूर्तिया गांव का संबंध बौद्ध धर्म से है और हनुमान गांव का संबंध जैन धर्म से है। और ये सब कहाँ पे है? पलामू में है। तो इति श्री पलामू खत्म, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, लातेहार। लातेहार देखा जाए तो महुआ टांड़ में एक देखा जाए तो महुआ टांड़ मतलब भेड़िया अभ्यारण्य है। महुआ टांड़ भेड़िया अभ्यारण्य, इसको भेड़िया अभ्यारण्य भी कहते हैं। 1976 ईस्वी में ये बना था। भेड़िया अभ्यारण्य कब बना था? तो 1976 ईस्वी में बना था। भेड़िया अभ्यारण्य कब बना था? 1976 ईस्वी में बना था, लातेहार में ही है, ठीक है, याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ पे गुमला, गुमला में पालकोट अभ्यारण्य है। पालकोट अभ्यारण्य का यहाँ ईस्वी नहीं लिखे हैं, लिख देते हैं 1990 ईस्वी में, ठीक है। पालकोट अभ्यारण्य कब बना था? 1990 ईस्वी में। पालकोट अभ्यारण्य कब बना था? 1990 ईस्वी में। पालकोट अभ्यारण्य कब बना था? 1990 ईस्वी में। कौन कौन सो रहा है? किसी को सोना नहीं है, किसका आंख बंद हो रहा है? मतलब माँ के सपनों को पूरा करने वाला कैसे अपना आंख बंद कर सकता है, ठीक है। हम कसम उसम दे देंगे यहीं से, ठीक है। किसी को नहीं सोना है। अभी हम रात में 12-1 बजे कोई लाइट उट नहीं जल रहा है, बस अंधेरा अंधेरा ही है, ठीक है। और उसके बाद भी हम बता रहे हैं, थोड़ा इस अंधेरा में आप लोग उजाला भरने का काम कीजिए, आप लोग मतलब थोड़ा साथ दीजिए, ठीक है। हम आप लोग के साथ हमेशा रहेंगे, क्योंकि भाई आप ही लोग सब कुछ हैं हमारे लिए रियल में। देखिए ये इंपॉर्टेंट है, हो गया यहाँ पे। तो पालकोट अभ्यारण्य कहाँ पे है? गुमला। पालकोट, पाल पोस करके गुलाम बना दिया, ठीक है, पाल पोस करके गुलाम बना दिया, तो याद रखेंगे पालकोट अभ्यारण्य गुमला, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखते हैं चतरा में लावा लॉन्ग अभ्यारण्य। लावा लॉन्ग चतरा में, लावा लॉन्ग चतरा में कब बना था? 1978 में। लावा लॉन्ग कहाँ पे है? चतरा में। कब बना था? 1978 ईस्वी में। लावा लॉन्ग कहाँ पर है? चतरा में 1978 ईस्वी में बना था, याद रखेंगे। इसके बाद देखते हैं हजारीबाग। हजारीबाग अभ्यारण्य जो है 1976 में बना था, याद रखना है 1976 में हजारीबाग बना था, ये 1976 में बना था। कोडरमा में देखते हैं तो कोडरमा में दो दो है, एक आपको देखने को मिलेगा गौतम बुद्ध अभ्यारण्य। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य ये जो है 1976 में बना था। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कब बना था? 1976 ईस्वी में बना था। गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कब बना था? 1976 में बना था। इसको इसलिए याद करना जरूरी है क्योंकि ये झारखंड का JPSC जो सेवन वाला हुआ था इसको पहला माना था कि झारखंड का ये सबसे पहले बनने वाला अभ्यारण्य था गौतम बुद्ध अभ्यारण्य 1976। एक्चुअली में 1976 से पहले कोई नहीं बना है, सब 1976 में दो चार ठो। देखिए गौतम बुद्ध अभ्यारण्य उन्नीस फिर उसके बाद यहाँ पर देखा जाए पूर्वी सिंहभूम में दलमा भी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में है, हजारीबाग भी उन्नीस सौ छिहत्तर में है। उसके बाद यहाँ पे भेड़िया अभ्यारण्य उन्नीस सौ छिहत्तर में है। तो चार पाँच उन्नीस सौ छिहत्तर में तो लोग कंफ्यूज कर गया। तो इस उन्नीस सौ छिहत्तर में भी गौतम बुद्धा जो है ना सबसे पहले बना था। तो याद रखेंगे गौतम बुद्ध सबसे पहले बना था। ये जेपीएससी माना है इस आंसर को, मतलब पूछा था सेवन टू टेंथ वाला में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें कोडरमा अभ्यारण्य भी है, उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में बना था। कोडरमा अभ्यारण्य जो है उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में, और उसके बाद जो है गौतम बुद्ध अभ्यारण्य उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में बना था। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके बाद देखते हैं जो सीधे क्वेश्चन आएगा उसको देखते हैं। देखिए यहाँ पे है गिरिडीह, गिरिडीह दिख रहा होगा ये गिरिडीह। तो गिरिडीह जो है इसमें पारसनाथ अभ्यारण्य है, ये उन्नीस सौ इक्यासी में बना था। पारसनाथ अभ्यारण्य उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में बना था। झारखंड धाम इसी को गिरिडीह को कहते हैं। मधुबन यहाँ पर है, लंगटा बाबा मेला लगता है, उसरी जलप्रपात है, और ये इतना ही केवल यहाँ से पूछा जाता है। और इसके बाद जो है यहाँ पर देखा जाए तो इम्पॉर्टेंट रहेगा क्या, तो मुर्गी शोध संस्थान यहाँ पर है, तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है, ठीक है। इसके बाद देखा जाए सबसे ज़्यादा ओबीसी की संख्या यहाँ पर देखने को मिलेगा कहाँ पे, गिरिडीह में, ठीक है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट अगर प्रभावित करने वाला जिला भी है वो यही है, गिरिडीह है, ठीक है। ये आगे देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा धनबाद। धनबाद में यहाँ पर है तोपचाची अभ्यारण्य, ठीक है, तोपचाची वन्यजीव अभ्यारण्य है। और ये इसकी स्थापना 1978 में हुआ था। जिस समय चतरा वाला लावा लॉन्ग हुआ था उसी साल जो है ये यहाँ पर हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में तोपचाची, याद रखिएगा। और ये तोपचाची देखा जाए ना तो हरी पहाड़ी के मतलब चारों ओर देखना को मिलेगा, यहीं पर हरी पहाड़ी में स्थित है। हरी पहाड़ी बीच में है, चारों तरफ से झील है, लोग वहाँ पे घूमने जाता है, मतलब एक अच्छा टूरिस्ट प्लेस है धनबाद का। और यहीं पर है कौन सा, तोपचाची अभ्यारण्य उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में बना था। तो इसको सीधे तौर पर याद रखिएगा, यहाँ से अच्छा क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके बाद देखा जाए तो रांची, रांची में देखते हैं तो बिरसा मुंडा जैविक उद्यान, बिरसा मुंडा जैविक उद्यान जो है 26 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को बना था। 26 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को बना था। अब बहुत लोग कमेंट मत कीजिएगा कि हम सब किताब में दे, देखे हैं उन्नीस सौ चौवन लिखा हुआ, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन देखे होंगे, एकदम मानते हैं, सारा किताब सही में यही लिखा है, लेकिन रियल में ये नहीं है। वो सब एक एक चीज़वा को सब तो कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट मार मार के गड़बड़ा दिया है। याद रखिएगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो सही डेट है 26 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को इसका स्थापना हुआ था बिरसा मुंडा जैविक उद्यान का। तो ये सीधे तौर पर पूछा जाएगा, इसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। इसके बाद जो है देखते हैं यहाँ पे पूर्वी सिंहभूम।
पूर्वी सिंहभूम में दलमा, दलमा अभ्यारण्य है। दलमा अभ्यारण्य जो है इसकी स्थापना जो हुआ था 1976 ईस्वी में हुआ था। हाथी प्रोजेक्ट की शुरुआत जो है वो कब हुआ था? तो याद रखेंगे उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हाथी प्रोजेक्ट की शुरुआत हुआ था, ठीक है। दो चार चीज याद रखेंगे हाथी से, क्योंकि यहाँ से सीधे तर क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसको देख लेते हैं, ठीक है। देखिए हाथी से क्वेश्चन पूछेगा तो हाथी को विरासत पशु कब घोषित किया गया? तो विरासत पशु 2010 ईस्वी में घोषित किया गया। हाथी को विरासत पशु घोषित किया गया था। देखिए राष्ट्रीय जलीय जीव जो है उसको 2009 में माना गया था, किसको? डॉल्फिन को। राष्ट्रीय जलीय जीव डॉल्फिन को माना गया 2009 में, ठीक है। और इससे एक साल पहले गंगा को राष्ट्रीय रिवर घोषित किया गया था। तो गंगा को राष्ट्रीय रिवर कब घोषित किया गया? तो ये 2008 ईस्वी में घोषित किया गया। फिर अगर देखा जाए तो डॉल्फिन को कब राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया? प्लेटेनिस्टा गेगेटिका, इत, इतना लंबा नाम है इसका। अगर डॉल्फिन का नाम पूछेगा कौन सा डॉल्फिन, तो प्लेटेन, प्लेटेनिस्टा गेगेटिका उसको घोषित किया गया। ये कब? तो 2009 ईस्वी में, ठीक है। और इसके बाद 2010 ईस्वी में ये हाथी को विरासत पशु घोषित किया गया था। विश्व एलिफेंट दिवस, हाथी दिवस मनाते हैं 12 अगस्त को, ठीक है। जिस दिन हम विश्व हाथ मतलब विश्व युवा दिवस मनाते हैं ना, उसी दिन हम हाथी दिवस मनाते हैं 12 अगस्त को, याद रखेंगे। और हाथी जो है वो देखा जाए तो हमारे साथ में देखेंगे तो झारखंड का राजकीय पशु तो है ही, इसके साथ कर्नाटक का भी है और केर, केरल का भी है। केरल और कर्नाटक का भी राजकीय पशु कौन सा है? हाथी है। तो ये सब हाथी के बारे में याद रखिएगा, यहाँ से सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा ये सब क्वेश्चन। ये जितना भी हम क्वेश्चन बता रहे हैं ना, सब कहीं ना कहीं पूछा है, और अगर नहीं पूछा तो अभी पक्का पूछेगा, ठीक है। तो ये सब अच्छे से कर लीजिएगा, यहाँ से देखने को क्वेश्चन मिलेगा। साहिबगंज में भी आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे फॉसिल पार्क है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पक्षी से संबंधित कुछ उद्यान है, लेकिन वो हम नहीं देखेंगे क्योंकि जो इम्पोर्टेंट है वो जो बार बार पूछता है। रुक्का मुट्टा में भी कुछ है, मगर प्रजनन केंद्र रांची में, ठीक है, तो उसको भी नहीं लिए। मतलब हम देखिए अभी जो है क्वेश्चन फॉर्मेट में करा रहे हैं, इसीलिए हम इतना बता दे रहे हैं, नहीं तो अगर डिटेल कराएंगे तो हम एक एक चीज़ को और डिटेल से बताएंगे। लेकिन क्या है कि अभी एग्जाम सामने में है तो रैपिड स्पीड में ये सब करवाने का कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, जिससे कि आप लोग को सब कुछ समझने में कोई परेशानी नहीं हो, ठीक है। आगे देखते हैं, ये जो इम्पोर्टेंट बात लिख दी है इसको देख लीजिएगा। राज्य का सबसे बड़ा जो है चिड़ियाघर कौन सा है? बोकारो चिड़ियाघर है, जो सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। बोकारो चिड़ियाघर झारखंड का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है, ठीक है।
इसके बाद एक और देख लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, मतलब झरिया पानी गर्म जलकुंड कहाँ पे है? दुमका में। झरिया पानी गर्म जलकुंड कहाँ पे है? दुमका में है। अब यहाँ पे गर्म जलकुंड का बात आया, गर्म कुंड का बात आया, तो यहाँ से देख लेते हैं। एक्चुअली में ज़मीन के अंदर गर्म पानी कैसे होता है पता है? सल्फर की अधिकता के कारण। सल्फर की अधिकता के कारण जो है वहाँ पे पानी गर्म हो जाता है। याद रखिएगा, यहाँ पे अगर उसमें नहाते हैं तो किसी तरह का खुजली कलकल शरीर में नहीं होगा, ठीक है। जो ठंडा भर पूरे नहीं नहाते होंगे, एक बार जाके उसमें नहा लीजिएगा, पूरा अपना माइल छुड़ा लीजिएगा, किसी तरह का कोई बीमारी और किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगा। बहुत लोग जो है ना वो जाता है नहाने के लिए, जिसको खुजलाता है पूरा शरीर उरीर, ठीक है, खुजली हो गया, कलकल हो गया, तो सब जाके नहाएगा। सल्फर की मात्रा है तो वो ठीक भी हो जाता है, ठीक है। और माइल मतलब छुड़ाने वाला तो जाता ही, कहने का मतलब गर्म पानी में बहुत ज़्यादा छूटता है, तो यहाँ छुड़ाता है वो कुल मिलाकर। तो याद रखेंगे सल्फर की मात्रा के कारण पानी गर्म होता है। अब कुछ और यहाँ पे गर्म जलकुंड देख लेते हैं जहाँ से सीधे क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आ जाते हैं हजारीबाग। हजारीबाग में सूर्यकुंड है। सूर्यकुंड जो है भारत का सर्वाधिक गर्म है, ठीक है। सूर्यकुंड भारत का सबसे ज़्यादा गर्म है जलकुंड यहाँ पर है। अब कितना फ़ारेनहाइट है, कितना डिग्री सेल्सियस गर्म है, मतलब वहाँ पे प्लास्टिक में डाल करके आप अगर चावल डाल देते तो चावलवा बन जाएगा। तो आप हमको बताइएगा कि कितना गर्म है ये, कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। उसके बाद कावा देखने को मिलेगा। कावा कहाँ पे है? तो ये हजारीबाग में। हरहद और टाइग्रिस, हरहद और टाइग्रिस भी देखने को मिलेगा। तो हरहद, टाइग्रिस, कावा और उसके बाद सूर्यकुंड, सूर्यकुंड, कावा, हरहद, टाइग्रिस, सूर्यकुंड, कावा, हरहद, टाइग्रिस, सूर्यकुंड, कावा, हरहद, टाइग्रिस। देखिए बाबू सोना आपस में कैसे फोन नंबर याद कर लेते हैं, फटाक से एक बार दिया फटाक से याद हो गया, ठीक है। तो उसी तरह से इसको भी याद कीजिए, ठीक है। वो बाबू सोना अगर ये नहीं अगर ज़िंदगी में आया ना तो वो बाबू सोना कहीं भी, भी स्टेबल नहीं है, ठीक है। पता चलेगा कहीं वो सक्सेस हो गई ना तो आप वहीं के वहीं रह गए तो आपको पहचानने तक इनकार कर देगी। तो इस तरह का स्थिति बनता है, तो याद रखिएगा, इसलिए बढ़िया से पढ़िए, क्योंकि ये जो है ना मतलब पढ़ाई बहुत काम देगा आपको आगे जाकर, क्योंकि ये बाबू सोना एकदम पूरा ट्रक का ट्रक पहुंचा देगा आपके घर में, खाली एक बार से सफल हो जाइएगा तो, ठीक है। मतलब आपको लोग पहचानने से इनकार करेगा थोड़ा सा सफलता मिल गया तो, और अगर सफल हो गए तो ट्रक के भर भर के, के सोना और बाबू पहुंच जाएगा आपके तक। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, एक के पीछे भाग रहे हो ना, आपके पीछे हजारों भागने लगेगा, बस एक बार सफल तो हो जाओ, ठीक है। ये दुनिया जो है ना केवल मुकाम देखती है, उसमें कितना छाला पड़ गया, कितना दर्द सहा, वो सब कोई नहीं देखता है, बस केवल आपकी मुकाम देखती है। तो इसीलिए मुकाम और दुकान के बीच में सोनार बाबू के लाकर बैठा के मत रखिए, उसको थोड़े दिन में डस्टबिन में डालिए और उसके बाद लग जाइए एकदम आंख बंद करके और कहिए नहीं इस बार कुछ नहीं, बस ये वन ओनली वन फोकस गोल पर होना चाहिए और किसी तरह का कहीं पर नहीं, ठीक है। चलिए ज़्यादा नहीं लेक्चर देंगे, वो सब लोग समझदार है ही, ठीक है। तो देखिए ये जो है आगे देखते हैं पाकुड़। पाकुड़ में है लाडला उदर, लाडला उदर सीपुर सोता। पाकुड़ में है लाडला उदर सीपुर सोता, पाकुड़ में है लाडला उदर सीपुर सोता। ये दोनों गर्म कुंड कहाँ पे है? पाकुड़ में है, ठीक है। उसके बाद देखते दुमका में, डमका, दुमका, ठीक है। तो दुमका में सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे झरिया पानी है, झरिया पानी ये तो क्वेश्चन में ही था, और आपसे झरिया पानी पूछेगा, जो नहीं पढ़ल रहेगा मार देगा झरिया, धनबाद, गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। एक है तपात पानी, ठीक है, तपात पानी। एक है ततलोई, तपात पानी, एक है ततलोई, एक है तपात पानी, एक है ततलोई, ठीक है। उसके बाद नुनबिल, बारा झरना, उसके बाद भूमका, दुमका में भूमका भी है, ठीक है, दुमका में भूमका भी है, और एक रानी बहल है, ठीक है, तो रानी बहल। तो ये सब याद रखिएगा, पूछा जाता है। इसके बाद धनबाद में देखा जाए तो धनबाद में इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहेगा, इसको सीधे तौर पर दिमाग में रखना है कि एक आपका चरक खुद्र है, चरक खुद्र और तेतुलिया, चरक खुद्र और तेतुलिया, चरक खुद्र और तेतुलिया, चरक खुद्र और तेतुलिया कहाँ पे है? धनबाद में है। चरक खुद्र और तेतुलिया कहाँ पे है? धनबाद में है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है एक देखने को मिलेगा लातेहार में ताता पानी, ठीक है, लातेहार, ताता पानी, लातेहार, ताता पानी, लातेहार, ताता पानी, लातेहार, ठीक है। उसके बाद जो है एक हुंटार पलामू में देखने को मिलेगा, हुंटार पलामू में देखने को मिलेगा, ठीक है, हुंटार पलामू में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। देखिए अब यहाँ पे कंफ्यूजन कहाँ कहाँ होता है उसको हम बताते हैं। जैसे एक ताता पानी है, ठीक है, इसको एकदम डीप ब्लैक कलर में हम लिखते हैं क्योंकि ये आप लोग एकदम याद रखिएगा। जैसे ताता पानी है, ताता पानी, तो ताता पानी जो है ना ये कहाँ पे था, तो याद रखिएगा लातेहार, लातेहार, ठीक है। तो ताता पानी हो गया लातेहार। एक है तेतुलुई, ठीक है, एक है तेतुलिया, ठीक है, ये सीधे क्वेश्चन पूछा जाएगा तेतुलिया। अब तेतुलिया जो है कहाँ पे है, तो ये धनबाद में है, धनबाद, धनबाद में है, ठीक है। अब ये हो गया। उसके बाद एक आपको मिलेगा तपात पानी, तपात पानी। अब ये तपात पानी कहाँ पे है, तो दुमका, दुमका, ठीक है। अब ये जो दुमका में है इसको याद रखेंगे। और एक और है दुमका में ततलोई, ततलोई। अब ये ततलोई कहाँ है, तो ये दुमका में है। तो ये चार जो है ना पूछेगा तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। ताता पानी लातेहार, तेतुलिया धनबाद, और एक है यहाँ पे तपात पानी दुमका और ततलोई दुमका। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चारों को याद रखिएगा, कंफ्यूज करने के लिए काफ़ी है, ठीक है। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर जितना भी बताएं इसको और बड़ा भी कर सकते थे, लेकिन जैसे जैसे आप लोग का लगेगा कि प्यार मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है, तो हम इसको और बड़ा करते जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, थोड़ा अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। इस तरह का सेशन हम लगातार लाते रहेंगे, आप लोग के लिए ये बहुत अच्छा काम करेगा एग्जाम में, चाहे आप JPSC दे, jssc दे, चाहे जो भी एग्जाम देंगे यहाँ पक्का काम करेगा। थोड़ा सपोर्ट बनाइएगा, साथ दीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिएगा, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो रेड बटन प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि JPSC हो चाहे jssc का एग्जाम हो, फोड़ने के लिए यही क्रांति आने वाला है, ठीक है। और झारखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो ज़्यादातर प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाते हैं। आप झारखंड में कोई भी एग्जाम देंगे तो यहाँ से प्रश्न पक्का देखने को मिलेगा। वन लाइनर में रखा गया है, लेकिन खास करके उसका एक्सप्लेनेशन जो है वो मैप से किया गया है। तो आप JPSC दे, चाहे jssc का एग्जाम दे, चाहे आप कोई भी एग्जाम देंगे झारखंड से, तो पक्का यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये मेहनत बहुत सारा किया गया है आपके लिए, तो आप एक वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस तरह का वीडियो हम पूरा तरीका से लाने का प्रयास करेंगे और एक एक टॉपिक एक एक क्वेश्चन से समझाने का प्रयास करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट नहीं कीजिएगा तो भी चलेगा, लेकिन लाइक करना जरूरी है। लाइक से ही हम समझ जाते हैं कि आप लोग जो है वो चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा अगर इस तरह का वीडियो पसंद आएगा तो, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। झारखंड में सर्वाधिक जो है बेंटोनाइट साहेबगंज में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो बेंटोनाइट जो है वो कहाँ पाया जाता है, तो साहेबगंज में पाया जाता है। बेंटोनाइट क्या होता है एक्चुअली में, ये मुल्तानी मिट्टी होता है, जो लड़की लोग नहीं होती है, जो ऊपर से पुट्टी पेंट प्लास्टर करने के पहले जो पूरी तरीका से चेहरा को साफ करती है, वही मुल्तानी मिट्टी, ठीक है। एकदम बहुत बारीक रहता है वो मिट्टी, तो उसको सोन सांध करके लगाती है, एकदम दिन में लगा लेगी, रतिया में सो करके सवेरे उठेगी तो एकदम लगेगी कि बहुत खतरनाक दिखने में, मतलब कोई दिन में डर जाएगा तो रात में दूर के छोड़ जाइए, इस तरह का स्थिति होता है। तो बेंटोनाइट वही है, मुल्तानी मिट्टी, जो एकदम थोप थाप करके पेंट पुट्टी प्लास्टर करके चांगुदड़ों में जो सब मिला है प्रसाधन सामग्री, ठीक है, लिपस्टिक विपस्टिक ठोड़ रंगने वाला कैसे मिला है सब चांगुदड़ों से, उसी तरह का काम ये भी करता है बेंटोनाइट, ठीक है। मतलब इसको ज़्यादातर लड़कियां ही चौपत्ती है, और एकदम दिखने के लिए कि एकदम पूरा एकदम दिखेंगे एकदम झकास ऐसा, तो ये ही चौपता जाता है। कौन सा, बेंटोनाइट ही चौपता जाता है। तो देखिए एक प्रकार से यहाँ पे झारखंड में कहाँ पाया जाता है, तो ये साहेबगंज के क्षेत्र में पाया जाता है, जहाँ से गंगा होकर के गुजरती है। देखिए यहाँ साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा साहेबगंज। तो साहेबगंज से ही गंगा मात्र एक झारखंड का क्षेत्र है जहाँ से गंगा नदी प्रवेश करती है, ठीक है। तो बेंटोनाइट क्या है, तो ये मुल्तानी मिट्टी को ही बेंटोनाइट कहा जाता है।
जेकरा में सब लड़की सब लगा करके और निकलती है, ठीक है, और एकदम ऊपर लहराती है बाहर आके। साहिबगंज से संबंधित याद रखिएगा, यहाँ मल्टी मॉडल टर्मिनल देश का दूसरा यही बना हुआ है, पहला बना हुआ है कहाँ, वाराणसी में बना हुआ है, तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। अब कुछ प्रमुख खनिज देख लेते हैं जो सीधे पूछा जाता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर ऊपर में ही देख लेते हैं कोडरमा, ठीक है, कोडरमा में अबरक यहाँ देखने को मिलेगा, अबरक इंपॉर्टेंट रहेगा, माइका कैपिटल ऑफ झारखंड, अबरक के लिए किसको बोला जाता है, तो कोडरमा को कहा जाता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। कोडरमा में एक दो क्वेश्चन है, मक्का मारो हिल है यहाँ पे, और उसके बाद अभी डिजिटल जिला का अवार्ड इसको मिला है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट यहाँ पर रहेगा क्या, तो ये एक सैनिक स्कूल है जो उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में ये बना है, सैनिक स्कूल तिलैया, और एकमात्र इसका शहर है झुमरी तिलैया, ठीक है। और केसरिया कलकंद को जीआई टैग देने का मांग चल रहा है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए जितना करिया करिया लिखे हैं, ठीक है, करिया हम भी यहाँ से ले लेते हैं क्योंकि काला है तो काला ही यहाँ से लेंगे, ठीक है। देखिए ये भी काला है रामगढ़, उसके बाद बोकारो भी काला है, फिर धनबाद भी करिया है आपका, मतलब गिरिडीह भी काला है, हजारीबाग भी काला है, चतरा भी काला है। देखिए अब लातेहार में सिकनी कोयला क्षेत्र जाएंगे तो सिकनी कोयला क्षेत्र मिलेगा, चतरा में जाएंगे आम्रपाली टंडवा क्षेत्र में कोयला निकाल रही है, एनटीपीसी बड़का गांव क्षेत्र में आपका हजारीबाग के क्षेत्र में पड़ता है, एनटीपीसी कोयला निकालती है। रामगढ़ गिद्दी कोयला क्षेत्र बहुत फेमस है, बोकारो का भी कोयला क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, करगली क्षेत्र जो है बहुत फेमस है, तो इसको भी याद रखेंगे। और ये जो धनबाद का झरिया कोयला क्षेत्र है वो बहुत फेमस है, 90% कोकिंग कोल जो है यही देता है। और गिरिडीह का भी कोयला क्षेत्र बहुत फेमस है। और यहाँ पर गढ़वा एक सॉरी गोड्डा, गोड्डा क्षेत्र जो सबसे ज़्यादा ग्रामीण है पूरा झारखंड में, तो यहाँ का जो है ना कोयला क्षेत्र ये सब है, जितना देखिए लिख दिए काला वाला जो है मतलब वो कोयला क्षेत्र है, तो याद रखिएगा। झारखंड में बिटुमिनस प्रकार का कोयला पाया जाता है और वो 90% पूरा इंडिया का बिटुमिनस कोयला जो है वो कौन देता है, झारखंड देता है, ठीक है। तो इसको सीधे तौर पर याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपका कौन सा हो गया कोयला क्षेत्र, तो धनबाद, बोकारो, रामगढ़, हजारीबाग, गिरिडीह, चतरा, लातेहार और एक हो जाएगा गोड्डा, ठीक है, ये संथाल परगना में हो गया। तो ये सब अगर अच्छे से देखेंगे ना तो लातेहार टोरी क्षेत्र से एक नदी निकलती है यहाँ पे, और एक नदी इस तरह से निकलती है लातेहार टोरी से, और ये आगे की ओर बढ़ते हुए मतलब इधर चल जाती है पश्चिम बंगाल में। तो ये जो नदी है ना वो दामोदर, तो दामोदर नदी के गोंडवाना क्षेत्र में कोयला ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इसी क्षेत्र में चारों तरफ में देखेंगे तो कोयला का अच्छा भंडार देखने को मिलता है गोंडवाना चट्टान में, तो याद रखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर बात थोड़ा सा करें, इधर से हम आते हैं कोना में, तो यहाँ पर आता है गढ़वा।
ठीक है, गढ़वा जो है चूना पत्थर यहाँ पर देखने को मिलेगा। विंध्यन क्रम के चट्टान जो है उसमें चूना पत्थर पाया जाता है। इधर जो है विंध्याचल पर्वत का श्रृंखला का पार्ट आया है, तो गढ़वा, फिर ये आपका पलामू क्षेत्र चतरा में भी घुसा है। तो ज़्यादातर गढ़वा और पलामू के क्षेत्र में विंध्यन क्रम के चट्टान में चूना पत्थर देखने को मिलता है, तो चूना पत्थर इधर पाया जाता है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो बॉक्साइट भी मिलेगा, चूना पत्थर भी देखने को मिलेगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करें यहाँ पे, मतलब नीचे आ जाते हैं जो इंपॉर्टेंट रहेगा, सरायकेला खरसावां। देखिए ये सरायकेला खरसावां में एस्बेस्टस, एस्बेस्टस समझ रहे हैं, वो जो टीना वाला क्रिकेट शिप देखे होंगे, तो टीना वाला क्रिकेट शिप नहीं, कौन सा क्रिकेट शिप जिसमें वो सीमेंटेड वाला क्रिकेट शिप होता है ना, उसको कहते हैं मतलब एस्बेस्टस। तो वो कहाँ पर आपका देखने को मिलेगा, सबसे ज़्यादा पाया जाता है तो यहाँ पे सरायकेला खरसावां में, याद रखिएगा। अगर बात करेंगे लो अयस्क का, ठीक है, बात करेंगे यहाँ पर लो अयस्क का, तो इसके लिए पश्चिमी सिंहभूम सबसे इंपॉर्टेंट होगा। पश्चिमी सिंहभूम लो अयस्क के लिए और मैग्नीज के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है। मतलब यहाँ पर गोवा, जामदा, ठीक है, नोवामुंडी कोयला क्षेत्र, नोवामुंडी लोहा का क्षेत्र, ये सब बहुत फेमस है यहाँ पे। तो लो अयस्क सबसे ज़्यादा पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में देखने को मिलेगा। ये धारवाड़ क्रम के चट्टान से बना हुआ है, ठीक है। तो ये पूरा नीचे वाला भी जो क्षेत्र है उड़ीसा का, वहाँ भी देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं पूर्वी सिंहभूम का। तो पूर्वी सिंहभूम में देखें तो तांबा मिलेगा, कोबाल्ट मिलेगा, यूरेनियम। एकमात्र अगर पूरा भारत में देखेंगे तो यूरेनियम आपको यही देखने को मिलेगा, जमशेदपुर घाटशिला क्षेत्र में, जादूगोडा वाला क्षेत्र में देखने को मिलेगा यूरेनियम, ठीक है। तो याद रखिएगा यूरेनियम पूरा भारत में एकमात्र आपको कहाँ मिलेगा, तो जादूगोडा वाला क्षेत्र में, पूर्वी सिंहभूम, जिसको जिसमें जमशेदपुर के आसपास वाला शहर में देखने को मिलेगा। तो इस तरह का ये जितना भी हम बताएं ना, वो सब मुख्य रूप से खनिज का क्षेत्र है, जहां पर आपको बहुत सारा खनिज देखने को मिलेगा। तो ये सब अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि सीधा क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो इस तरह का अगर चीज़ें पसंद हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना सोवियत संघ रूस के सहयोग से किया गया था। बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना सोवियत संघ रूस के सहयोग से किया गया था, ये सीधे क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आपको बता देते हैं उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में बोकारो स्टील की स्थापना किया गया था रूस के सहयोग से, याद रखेंगे। और उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में अपना प्रोडक्शन चालू किया था ये, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और थर्ड पंचवर्षीय योजना में स्थापना हुआ था। तो देखिए कुछ उद्योग और देख लेते हैं जो सीधे पूछे जाते हैं। अगर यहाँ पे कुछ उद्योग का बात आया तो कुछ और उद्योग देख लेते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण होगा, बार बार पूछा जाता है रिपीट करके। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला जो उद्योग होगा देख लेते हैं धनबाद का। तो धनबाद में देखते हैं यहाँ पे उर्वरक उद्योग, ठीक है। उर्वरक उद्योग जो है उसका स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ था।
उर्वरक उद्योग का स्थापना यहाँ पर उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ था और ये धनबाद सिंदरी क्षेत्र में, ठीक है, सिंदरी सिंदरी क्षेत्र में इसका स्थापना हुआ था, याद रखेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, दामोदर नदी के तट पर स्थित है ये और बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि अभी इसको बंद कर दिया गया था, लेकिन फिर से चालू करने की योजना बन रही है उर्वरक कंपनी। और ये पूरा भारत का पहला है, ठीक है, पूरा भारत का पहला उर्वरक उद्योग है, याद रखेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लेता है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ आ जाते हैं पलामू, ठीक है, पलामू में उद्योग है इंपॉर्टेंट यहाँ पे जापला, जापला सीमेंट, ठीक है, जापला सीमेंट की स्थापना 1921 ईस्वी में हुआ था। जापला सीमेंट की स्थापना 1921 ईस्वी में हुआ था। हम इसके पहले कभी वीडियो बनाए थे, उसमें हम बता दिए थे गलती से 1925, बहुत सारा भाई लोग ने मैसेज किया कि 1921 है, 1921 है, हम जबकि हम सबको लिख दिए कि नहीं है ठीक है, हम एक्सेप्ट करते हैं, कभी-कभी गलती से कुछ बुला जाता है, तो मेरे से भी वैसा हो गया था। तो 1921 ईस्वी में जापला सीमेंट की स्थापना हुआ था, तो इसको याद रखेंगे, जापला जो पलामू में है और इसका स्थापना 1921 में हुआ था। हालांकि देखा जाए तो 1905 ईस्वी में सबसे पहले सीमेंट कारखाना जो लगा था वो चेन्नई में लगा था, ठीक है, सबसे पहला चेन्नई में लगा था 1905 ईस्वी में, और जापला में 1921 में लगा था। कहीं कहीं लोग लिख देता है कि झारखंड में पहला लगा था, झारखंड में पहला नहीं लगा था भाई साहब, मतलब देखा जाए तो 1905 ईस्वी में इससे पहले चेन्नई में लगा था सीमेंट का उद्योग, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाते हैं रांची, रांची से देख लेते हैं तो देखिए रांची में Indian aluminium, Indian aluminium company, Indian aluminium company 1938 ईस्वी में यहाँ पे लगाया गया था। इंडियन एल्युमिनियम कंपनी 1938 ईस्वी में स्थापित किया गया था। आदित्य बिरला कंपनी का है, आदित्य बिरला ग्रुप कंपनी का है ये, ठीक है, याद रखिएगा। इंडियन एल्युमिनियम कंपनी 1938 ईस्वी में ये बनाया गया था, ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और रांची में है एक और एच ई, ठीक है, H E C heavy engineering corporation, ठीक है, ये जो है उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में बना था। इसरो, इसरो का जो लॉन्चिंग पेड होता है ना, वो यही तैयार करता है, कौन, एच ई सी तैयार करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल अप, अपनाता है यहाँ पे, चेकोस्लोवाकिया और रूस के सहयोग से बनाया गया था, ठीक है, ये अपना काम करता है, याद रखिएगा। यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिला है। इसके बाद आ जाते हैं नीचे, यहाँ पे तांबा वाला, ठीक है, ये तांबा उद्योग जो है वो मतलब घाटशिला में देखने को मिलेगा पूर्वी सिंहभूम में 1924 ईस्वी, ठीक है, तो याद रखेंगे तांबा उद्योग 1924 घाटशिला ये स्थापित किया गया था पूर्वी सिंहभूम घाटशिला में, याद रखेंगे।
इसके बाद पूर्वी सिंहभूम जमशेदपुर में ही बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा टाटा, ठीक है। टाटा की स्थापना जो हुआ था कब हुआ था, तो 1907 ईस्वी में हुआ था। उत्पादन चालू कब किया था, तो 1911 ईस्वी में, ठीक है, 1911 ईस्वी में उत्पादन चालू किया था ये, ये भी याद रखेंगे। संस्थापक कौन थे, तो दोराबजी टाटा, दोराबजी टाटा ने इसकी स्थापना किया था। लेकिन इनके पापा जो हैं जमशेदजी नौसरवान जी टाटा, उनका सपना था कि एक टाटा में उद्योग हो, सबसे बड़ा व्यापक स्तर का उद्योग हो, तो पूरा भारत का सबसे आधुनिकतम उद्योग है ये, मतलब यहाँ पे जमशेदपुर जी रतन जी टाटा जमशेदपुर में जो स्थापित किया गया है वो, तो वास्तविक संस्थापक एक प्रकार से बोला जाता है जमशेद जी नौसरवान जी टाटा को, ठीक है, क्योंकि इन्हीं का सपना था। लेकिन इनका निधन हो गया तो इनके बाद जो है दोराबजी टाटा आए, तो दोराबजी टाटा ने इनका सपना पूरा किया। तो संस्थापक दोराबजी टाटा हैं, लेकिन वास्तविक श्रेय दिया जाता है जमशेद जी नौसरवान जी टाटा को। तो ये याद रखेंगे, यहाँ से भी कभी ना कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपसे गलती नहीं होना चाहिए। क्या गलती नहीं होना चाहिए? इतना हम मेहनत कर रहे हैं आप लोग के लिए, तो मेहनत आप लोग भी कीजिएगा, पढ़िएगा बढ़िया से, लिखते भी चलिएगा, नोट्स बनाते चलिएगा, मैप से बता रहे हैं, सब कुछ मैप से बता रहे हैं, जिससे कि सब कुछ क्लियर हो जाए, कोई भी चीज़ छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बोकारो का, ठीक है, तो बोकारो का बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए तो बोकारो की स्थापना जो है, बोकारो स्टील की स्थापना, देखिए बोकारो स्टील, इसका स्थापना उनतीस जनवरी, उनतीस जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को हुआ था। उनतीस जनवरी उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को हुआ था और ये अपना प्रोडक्शन जो है उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में चालू किया था, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में चालू किया था और उन्नीस सौ चौंसठ में स्थापित हुआ था। और देखा जाए तो ये तीसरी पंचवर्षीय योजना में बना था। तीसरी पंचवर्षीय योजना में जो सबसे फेल्योर रहा, रही थी योजना, उसी योजना में ये बना था, तीसरी पंचवर्षीय योजना के समय में बना था, ठीक है। राउरकेला भिलाई सब तो दूसरी पंचवर्षीय योजना में बना, दुर्गापुर, और ये जो है तीसरी पंचवर्षीय योजना में बना था। और देखा जाए तो इस जो सहयोगी देश था वो रूस था, यूएसएसआर, ठीक है, सोवियत संघ रूस के सहयोग से ये बना था। याद रखेंगे क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो ये जितना भी एडिशनल फैक्ट बताते हैं वो अच्छा लगता है कि नहीं लगता है, ये हमको थोड़ा बताइएगा लाइक करके, लाइक जरूर कीजिएगा। आप कमेंट नहीं करेंगे तो चलेगा, लेकिन लाइक कर देंगे तो जितना कमेंट करने में टाइम देते हैं ना, उतना देर में तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा। तो कमेंट नहीं भी कीजिएगा तो चलेगा, लेकिन लाइक ज़रूर कीजिए, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है रियल में। कोई भी वीडियो में एक हज़ार लाइक नहीं हुआ है, अगर एक हज़ार लाइक हो जाता ना तो बहुत कुछ हम फ्री देने वाले थे। देखिए चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर, चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर अगर कोई लेना चाहते हैं, उसका जो PDF है जो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर, ठीक है। तो ये जो इम्पॉर्टेंट है अगर देखा जाए तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि ये जो PDF है इसमें करंट अफेयर तो रखा गया है, स्टैटिक्स भी सीधे रखा गया है, स्टैटिक्स क्वेश्चन पूरा कवर किया गया है और साथ में देखेंगे तो पूरी तरीका से करंट अफेयर उस जिला का भी कवर किया गया है। तो दे, देखा जाए तो जिला में सब कुछ है, मतलब कि करंट अफेयर भी है, स्टैटिक्स भी है। तो जो नहीं लिए होंगे इसको ले लीजिएगा। इसके लिए आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा, nine seven nine eight seven seven one three seven five, इस नंबर पर कांटेक्ट कर लीजिएगा और इसके बारे में डिटेल जानकारी यहाँ से ले लीजिएगा। WhatsApp कीजिएगा, WhatsApp में आप पूछ लीजिएगा कि कैसे ये मिलेगा, आपको बता दिया जाएगा। चौबीस जिला चौबीस करंट अफेयर, आर्थिक सर्वेक्षण, बजट, खेलकूद योजना, परियोजना सब इसमें मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आपको लगता है कि 40 मार्क्स जो झारखंड है उसमें बहुत अच्छा स्कोर करना है, तो यहाँ से एक भी बाहर नहीं जाएगा। इस तरह का यहाँ पे समेट कर रखा गया है, तो बहुत मेहनत किया गया है इसमें। अगर थोड़ा सा आप लोग सहयोग करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर लीजिए, चैनल को भी उस तरह से हेल्प मिलेगा, चैनल आप लोग के लिए कुछ अच्छा अपग्रेड करके कुछ लाएगा, ठीक है। तो थोड़ा आप लोग सहयोग भी कीजिए और साथ भी दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट रहेगा, सीधे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है। सुगा काटा जलप्रपात, सुगा काटा जलप्रपात सिमडेगा में स्थित है, सुगा काटा जलप्रपात सिमडेगा में स्थित है। तो कुछ और जलप्रपात से क्वेश्चन देख लेते हैं जो सीधे तौर पर देखने को मिलता है, ठीक है। ये वैसे जलप्रपात है जो बार बार रिपीट करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो एक एक करके देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले चतरा है, तो चतरा में देखा जाए तो यहाँ पे तमासिन मिलेगा। तो कभी जाइए चतरा तमासिन देखने के लिए, खाली पत्थर ही पत्थर मिलेगा, ठीक है। गलती से ऊपर से कहीं अगर जो झरना गिरते रहता है वहाँ कोई चढ़ करके और चाहेगा कि हम ऊपर में जाए तो पता चलेगा अगर स्लिप किए तो लटकला तो गेला बेटा, ऐसा कंडीशन हो जाता है यहाँ पर। और एक दो को हर साल टपक जाता है लड़का लोग, मतलब ज़्यादा उपद्रवी करता है तो वहाँ पे दिक्कत में फंस जाता है। बहुत खतरनाक जगह है, एकदम पूरा पत्थर ही पत्थर तमासिन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे डुमेर सुमेर, ठीक है, डुमेर सुमेर यहाँ पर है, देखने को मिलेगा। मालूदह केरीदह भी देखने को मिलेगा। तो चतरा में तमासिन, डुमेर सुमेर, मालूदह, केरीदह, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट यहाँ पे जलप्रपात है। कहाँ पे? चतरा का। तो याद रखेंगे उत्तरी छोटा नागपुर का प्रवेश द्वार इसको कहते हैं चतरा को, ठीक है। यहीं पर मतलब जयमंगल पांडे और नादिर शाह को मेजर इंग्लिश पकड़ करके पंसीहारी तालाब पर फांसी की सजा दे दिया था चतरा में, ठीक है, जो पूछा जाता है। यहाँ से क्वेश्चन विनय भारती पार्क भी चतरा में है जो पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए हेरवा डैम भी है यहाँ पे।
आगे देखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा ये गढ़वा वाला। तो देखिए गढ़वा में यहाँ पर इंपॉर्टेंट है बलचौरा जलप्रपात, बलचौरा जलप्रपात, गुरसेंदु जलप्रपात, बलचौरा जलप्रपात, गुरसेंदु जलप्रपात, ठीक है। और उसके बाद गुंगा झरना जलप्रपात, तो गुंगा झरना जलप्रपात, उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे गुरसेंदु जलप्रपात, बलचौरा जलप्रपात, और ये सब कहाँ पे है, तो गढ़वा में देखने को मिलेगा। याद रखिएगा गढ़वा में सबसे बड़ा जो सबसे दूसरा ऊंचा पर्वत है सरवत पर्वत है, गुलगुपथ नामक जगह पर है। अब पहले गढ़वा को भवनाथपुर कहा जाता था और गढ़वा जो है एक मराठी शब्द है। गढ़वा कैसा शब्द है, तो मराठी शब्द है जो सीधे तौर पर पूछा जाता है। याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन सीधे देखने को मिलेगा। और गढ़वा एकमात्र झारखंड का जिला है जो तीन तीन स्टेट से सीमा लगाता है। यहाँ से देखेंगे तो ये उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश का सोनभद्र से सीमा लगाता है, यहाँ पे बिहार का क्षेत्र से सीमा लगाता है। इधर देखेंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा ये आपका जो एरिया है वो कौन सा हो जाएगा, तो छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ से भी सीमा लगाता है। तो इस तरह से तीन तीन स्टेट से सीमा कौन लगाता है, तो ये आपको यहाँ पे गढ़वा देखने को मिलेगा। तो ये सब अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा पढ़ लीजिएगा। इसके बाद इंपॉर्टेंट यहाँ आ जाते हैं लातेहार। देखिए लातेहार में बूढ़ा घाघ जलप्रपात बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये सबसे ऊंचा जलप्रपात है झारखंड का। One four three, one four three metre ऊंचा है, 143, ये आपको याद आ रहा है, ये कुछ है शब्द 143, तो 143 इसका ऊंचाई है, ठीक है। आजकल के समय में ये बहुत चलता है 143, ठीक है। हम लोग के ज़माना का तो नहीं है भाई साहब, ये आजकल का ज़माना का है, ठीक है। 143 मीटर इसकी ऊंचाई है और भारत का 21वां सबसे ऊंचा जलप्रपात है, 21वां सबसे ऊंचा जलप्रपात है, याद रखेंगे इसको, ठीक है। 21वां सबसे ऊंचा जलप्रपात है, 143 मीटर है। बूढ़ा घाघ आपको देखेंगे तो ये महुआ टांड़ में स्थित है। कौन? बूढ़ा घाघ जलप्रपात लातेहार के क्षेत्र में, ठीक है। लातेहार सबसे ज़्यादा जंगल इसी के पास है प्रतिशत में, लेकिन सबसे ज़्यादा जंगल घाटा भी है लातेहार में, ये दुख की बात है, ठीक है। और घटने के बाद भी देखेंगे तो यही नंबर वन पर है प्रतिशत में, और सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में बात करेंगे तो भाई यहाँ पे पश्चिमी सिंहभूम में, ठीक है। तो ये सब थोड़ा थोड़ा याद रखिएगा। अब इंपॉर्टेंट बात आ जाते हैं यहाँ पे गुमला, ठीक है। तो गुमला में भी कुछ जलप्रपात है। गुलाम बनाकर प्रेम कर लिया सदनी, ठीक है, सदनी मतलब सजनी, ठीक है। तो यहाँ याद रखिएगा गुमला में है प्रेमा घाघ जलप्रपात, गुलाम बना लिए। देखिए लड़की लोग कुछ नहीं करती, बस आपको यूज कर लेगी गुलाम बना करके, ठीक है। तो वही यहाँ पर बात है कि गुमला में लड़की लोग जो है वो गुलाम बना लेती है प्रेम करती है और उस सदनी लोग, और उसके बाद बेवफा हो जाता है लड़का लोग। <laughs> कुल मिलाकर सदनी घाघ जलप्रपात, प्रेमा घाघ जलप्रपात यहीं पर है। और ये जब दोनों का फेल हो जाता है तो नागफनिया में डूब करके, सॉरी नागफनिया में डूबेगा कैसे, नागफनी तो कांटा रहता है, हाँ नागफनिया कटवा में बेचारा लोग अपना आप को सुसाइड कर लेता है, ठीक है। प्रेम किया सजनी से, मतलब सदनी घाघ, और लड़की बना ली गुलाम, और उसके बाद अपने इशारों पर नचाने लगी, फिर बाद में जा कर के नगफेनिया में घुस करके जान दे दिया लड़का, ठीक है। तो नागफनी जलप्रपात, प्रेमा घाघ जलप्रपात, सदनी घाघ जलप्रपात, ये सब गुमला में है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। हमारी बात को थोड़ा बुरा उरा मत मान लीजिएगा, नहीं तो बहुत लोग जो है ना बुरा मान जाते हैं कि मास्टर साहब क्या क्या बोल देते हैं। अरे भाई इंजॉय करके पढ़िए लाइफ में, हम इस सब के बारे में जानते भी नहीं हैं, आसपास में अनुभव से थोड़ा मोड़ा सुने हैं कि क्या होता है। नहीं जैसे एक कोड हम लोग जानते हैं, लड़की लोग बोलती मम्मी, ठीक है, मम्मी का फ़ोन है, ठीक है, मम्मी म अधम मम्मी, ठीक है, इस मम्मी का फ़ोन बोलती, मम्मी का फ़ोन नहीं रहता है, वो बॉयफ्रेंड का फ़ोन रहता है। ये हमको लोग बताया है, हम नहीं जानते हैं उतना। लेकिन अगर कोई लड़की बात बात में आपको कहेगी ना ओ माय गॉड मम्मी का फ़ोन, मम्मी का फ़ोन नहीं है, तुम्हारा बेटा चालान कट गया, वो नायका जो अभी डाउनलोड हुआ है उसको उसके साथ में जाना है, ठीक है, तो उसका आ रहा होगा फ़ोन। कुल मिलाकर जब तक जैसे पहिलका के साथ बतिया रही है और वो लंबा देर तक बतियाएगा तो एक के बाद कहेगी सॉरी मतलब ओ माय गॉड मम्मी का फ़ोन, तो मम्मी का फ़ोन नहीं है, वो समझिए अभी जो नायका अभी आया है मार्केटवा में उसका फ़ोन है, तुम्हारा बेटा चालान कट गया पिछला का। तो यही चीज़ है, ये मम्मी का मतलब यही होता है और कुछ नहीं होता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पर इम्पॉर्टेंट रहेगा, ये भी इम्पॉर्टेंट है, <laughs> ठीक है। आगे देखते हैं यहाँ पे मतलब सिमडेगा, ठीक है, सिमडेगा इम्पॉर्टेंट है। सिमडेगा में केला घाघ जलप्रपात, केला घाघ जलप्रपात, उसके बाद सुगा काटा जलप्रपात, और ये दो इंपॉर्टेंट है। केला घाघ देखिएगा सिमडेगा ऐसे केला जैसा निकला हुआ भी है, तो केला घाघ जलप्रपात और सुगा काटा जलप्रपात, केला घाघ जलप्रपात, सुगा काटा जलप्रपात, केला घाघ जलप्रपात, सुगा काटा जलप्रपात, ये कहाँ पर है? सिमडेगा में। सबसे कम जनसंख्या घनत्व अगर देखा जाए पूरा झारखंड में तो यही देखने को मिलेगा, एक सौ उनसठ व्यक्ति आपको देखने को मिलेगा, मात्र एक सौ उनसठ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में रहता है। अब भाई साहब यहाँ धनबाद में देखेंगे ना तो मतलब तेरह सौ सोलह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में देखने को मिलेगा, मतलब आपको धनबाद में तेरह सौ सोलह व्यक्ति मिलेगा और यहाँ पे सिमडेगा में एक सौ मात्र एक सौ उनसठ व्यक्ति देखने को मिलेगा। रांची में जनसंख्या घनत्व कितना है? तो पाँच सौ बहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करता है। तो ये सब भी थोड़ा थोड़ा याद रखिए, है डिफिकल्ट, लेकिन हम ऐसे ही आपको बता देते हैं। चाहेंगे तो पूरा झारखंड को ऐसे ही आपको मतलब बतियाते बतियाते पूरे पढ़ा देंगे, हमको किसी तरह का कुछ चीज़ देखने का भी जरूरत नहीं। एक बार अगर बोर्ड पर खड़ा हुए सवेरे से शाम तक पूरा झारखंड फिनिश, ठीक है, एक पेपर पूरा फिनिश। जेपीएससी वाला पाँच दिन खड़ा होंगे तो पूरा पाँच दिन में पूरा सिलेबस कंप्लीट, ऐसा ही खड़ा होकर के खाली बोल देंगे हम। लेकिन आप लोग कोऑपरेट करेंगे तब ना। वो मेरा आदत नहीं कि किताब कॉपी लेकर के बैठ करके देख देख कर पढ़ा रहे, वो मेरा आदत नहीं है। मेरा है कि बस खड़ा हुए, चालू हो गए, बस पूरा ख़त्म, ठीक है, ऐसा है। तो आप लोग थोड़ा साथ देंगे तब, इतना कॉन्फिडेंस है, हम इसलिए बोलते हैं कि आप लोग का प्यार मिलेगा तो हम ये कॉन्फिडेंस और बढ़ जाता। लेकिन कभी-कभी अंदर से टूट जाते हैं, लगता है कि चैनल को बंद कर दे, और पता नहीं कभी भी दिल और दिमाग अगर लगेगा कि नहीं हो पाएगा ये, तो डिलीट कर देंगे, डिलीट करके छोड़कर ख़त्म कर देंगे, बोलेंगे भाई हमसे नहीं हो पाएगा। वही लोग यहाँ पर चलेगा। जोहार दोस्तों, थोड़ा और जोड़िए दोस्तों, पाँच गो और जोड़िए दोस्तों, पंद्रह गो हुआ है दोस्तों, पचहत्तर गो और कीजिए, पचहत्तर गो नहीं चलेगा, पाँच सौ कर दीजिए दोस्तों, पाँच सौ कीजिए दोस्तों, ऐसा नहीं चलेगा दोस्तों, और कीजिए दोस्तों, और कीजिए दोस्तों, इस तरह से नहीं होगा। जो आपने आपके घर तरफ बारिश हो रहा है दोस्तों, अरे मेरे तरफ भी बारिश हो रहा है दोस्तों, अब देखिए बारिश अगर थम जाता है तो ठीक है दोस्तों, आपके लिए एक ऑफर लाएंगे दोस्तों, खाना खाते हुए पढ़ लीजिएगा दोस्तों, इस तरह का दोस्तों दोस्तों, अरे भैया पढ़ाओ ना भाई, इतना देर तक क्यों बोलते हो, इस तरह का लोगों को आप लोग सपोर्ट करते हैं, कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। वही होता है कि जो बड़ा हो गया है वो कुछ भी दे देगा परोस कर, तो आप लोग उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन जो अभी छोटा है, मतलब बहुत मेहनत कर रहा है और रात दिन करके आपको एक एक कंटेंट जुगाड़ करके दे रहा है, तो उसको आप नहीं सपोर्ट करते हैं और उसी को सपोर्ट करेंगे। चलिए दोस्तों लाइव आ गए दोस्तों, एक हज़ार को जोड़िए दोस्तों, पंद्रह सौ को जोड़िए दोस्तों, दोस्तों दोस्तों देखिए इतना नहीं काम चलेगा, और जोड़िए दोस्तों, पढ़ा का रहा है वो सब नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन आप लोग वैसा ही लोगों को सपोर्ट करते कीजिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है। हमारे पास यही और कुछ देखेंगे, कोई उपाय करेंगे, क्या दिक्कत है। हम तो लगभग टूट गए हैं इस चैनल से, क्योंकि JSSC का एग्ज़ाम माथा पर है, लेकिन चैनल कुछ भी ग्रोथ नहीं कर रहा है। मतलब हमको लगा कि ये मेरा एक बड़ी बड़ी गलती था, लेकिन क्या करें, अब जब थोड़ा सा और देख लेते हैं, मतलब एक सब्र का बांध टूट जाएगा, फिर उसके बाद अगर हम दिखे तो दिखे। चलिए, और दुख बहुत है, दर्द बहुत है जो हम नहीं बताएंगे, अब बात की बात है। चलिए आगे देखते हैं, इम्पॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे सीधा आगे देखते हैं, ये जो है देखेंगे तो पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है, पश्चिमी सिंहभूम में जलप्रपात है आपका हिरनी जलप्रपात, थाकोरा जलप्रपात और लुपुंगुट्टू जलप्रपात। लुपुंगुट्टू जलप्रपात, थाकोरा जलप्रपात, देखिए लुपुंगुट्टू वाला एकदम याद रखिएगा, ये थाकोरा जलप्रपात याद रखिएगा, हिरनी जलप्रपात याद रखिएगा, ठीक है। ये सीधे तौर पर आपसे पूछा जाएगा, एकदम अच्छा क्वेश्चन यहाँ से रहेगा, तो इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। थाकोरा जलप्रपात, हिरनी जलप्रपात और लुपुंगुट्टू जलप्रपात कहाँ पे है, तो पश्चिमी सिंहभूम के क्षेत्र में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सीधे तौर पर याद रखिएगा, एकदम अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पे पूर्वी सिंहभूम, ठीक है। तो पूर्वी सिंहभूम में यहाँ देखा जाए तो एक इंपॉर्टेंट है धारागिरी जलप्रपात। धारागिरी जलप्रपात आपको देखने को मिलेगा, पश्चिमी सिंहभूम धारागिरी जलप्रपात, ठीक है। इसके बाद रांची के क्षेत्र में देखेंगे तो रांची के क्षेत्र में आपको मिल जाएगा यहाँ पे, तो ये देखेंगे तो पंगूरा जलप्रपात, ठीक है, पंगूरा जलप्रपात। उसके बाद हुंडरू जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात जो आप देखेंगे तो कहाँ पर मिलेगा, ये आपको देखने को मिलेगा, मतलब अनगाड़ा प्रखंड में पड़ता है रांची के क्षेत्र में, तो वहीं देखने को ये मिलेगा। फिर उसके बाद जोन्हा, उसके बाद दस जोन्हा को ही हम लोग बोलते हैं गौतम धारा जलप्रपात, ठीक है। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा राडू नदी पर, ये हुंडरू देखने को मिलेगा स्वर्ण रेखा नदी पर, और दसम जलप्रपात जो है कांची नदी पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सीधे तौर पर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इन सब को याद रखे रहिएगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा पंगुरा जलप्रपात, सोनवा जलप्रपात, मतलब हुंडरू जलप्रपात, जोन्हा जल, बहुत सारा है, तो इसीलिए इसको जलप्रपातों का शहर भी बोलते हैं, रांची को झरनों का शहर भी बोला जाता है, तो याद रखिएगा। इसके बाद देख लेते हैं जो सीधे तौर पर पूछा जाता है यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट रहेगा, भटिंडा, ठीक है, भटिंडा जलप्रपात धनबाद, भटिंडा जलप्रपात धनबाद, भटिंडा जलप्रपात धनबाद। यहाँ पर निंदी जलप्रपात, ठीक है, निंदी जलप्रपात कहाँ पे है याद रखिएगा, निंदी जलप्रपात लोहरदगा, निंदी जलप्रपात लोहरदगा, निंदी जलप्रपात लोहरदगा। और एक घघड़िया जलप्रपात भी लोहरदगा में, घघड़िया जलप्रपात और निंदी जलप्रपात लोहरदगा, घघड़िया जलप्रपात और निंदी जलप्रपात लोहरदगा। लास्ट में बताएंगे यहाँ पर कि कौन इंपॉर्टेंट है, उसी को करके जाना है, वही एग्जाम में आएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर गिरिडीह क्षेत्र में है, यहाँ पर उसरी जलप्रपात, उसरी जलप्रपात, ठीक है। तो गिरिडीह में देखने को मिलेगा उसरी जलप्रपात, उसरी जलप्रपात, खंडौली डैम है यहाँ पर, ठीक है, और इसको झारखंड धाम भी कहा जाता है, याद रखेंगे। इसके बाद यहाँ पर है साहेबगंज वाला क्षेत्र में, ये राजमहल के क्षेत्र में मोतीझरा जलप्रपात, मोतीझरा जलप्रपात साहेबगंज क्षेत्र में देखने को मिलेगा। राजमहल के क्षेत्र में अजय नदी के तट पर है, मतलब कि उधर से जो नदी आती है ना तो गिरती है तो पेड़ के पत्तों पर मतलब कि बूंद जो रुक जाता है गोल गोल टाइप का, हीरा जैसा छोटा छोटा दिखता है, तो उस पर सूर्य का प्रकाश चल पड़ता है तो चमकता हुआ दिखता है, इसीलिए इसको मोतीझरा जलप्रपात नाम रखा गया। तो इस तरह से जितना भी इम्पोर्टेंट था वो सब हम यहाँ पे बताने का प्रयास किए। वैसे और क्वेश्चन लेना था, ये सब जो मैप छोड़े हैं हमको लगा कि काफ़ी हो जाएगा, बहुत लंबा होने के बाद देखता तो लोग है नहीं, तो काहे ज़्यादा लंबा करें। अगर इस तरह का चीज़ पसंद आ रहा हो तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा, तो इससे क्या होगा कि हम इसको और लंबा कर सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, और नहीं अगर 24 जिला खरीदे होंगे तो खरीद लीजिएगा, थोड़ा चैनल का कोऑपरेट हो जाएगा। और उसके बाद जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।